Environmental science theory practice one BA programme में हो, ऑनर्स में, सेमेस्टर फर्स्ट वालों के लिए आज सब ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ गया हूँ जो आपके पूरे सिलेबस को कवर करता है। आपको ये पूरी वीडियो अंत तक देखनी है। मैं विक्की वर्मा और आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे इस चैनल पे। सो एक नज़र हम पहले सिलेबस पे डाल लेते हैं हमारे इस Environmental Science के, देन हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। सारे क्वेश्चंस को ईजीएस्ट वे में और सबसे मज़ेदार तरीके से पढ़ेंगे विद एग्जाम्पल। अब सिलेबस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो Environmental Science का जो हमारा सिलेबस है उसके अंदर टेन चैप्टर है, फोर यूनिट में इसे कैटेगराइज किया गया है। हम इसमें ओवरव्यू ले लेते हैं क्योंकि एग्जाम में जब आपके पास आएंगे क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे लगेगा कि हाँ इस चैप्टर के बारे में हम तो जानते हैं। अगर ऐसा कंडीशन आ जाए तो आपके लिए ये सिलेबस जानना जरूरी है। जैसे हम फर्स्ट चैप्टर को जाने कि हमारा फर्स्ट चैप्टर क्या है, तो Introduction to Environmental Study की बात करते हैं हम यहाँ, पर्यावरण अध्ययन का परिचय। ठीक है, सबसे पहला मुझे ये बता दो मेरी वॉइस एंड वीडियो क्लैरिटी सब कुछ बेस्ट है ना? एक बार जल्दी से एक बार बता दो कमेंट बॉक्स के अंदर, फिर मैं कंटेंट टेबल को स्टार्ट कर दूंगा, सिलेबस को फुल मजे से। चलो क्लियर है, जल्दी से बता दो ना। फर्स्ट यूनिट आता है कंटेंट टेबल का हमारा क्या है, इंट्रोडक्शन ऑफ Environmental Science. हमें क्या करना है, पर्यावरण अध्ययन का परिचय करना है। पर्यावरण के बारे में हमें पूरा इंट्रोडक्शन से लेके अंत तक हम पढ़ेंगे क्योंकि ये, जो ये हमारा सब्जेक्ट है वही है Environmental Science. हमें पूरा एनवायरनमेंट के बारे में स्टडी कर लेना है ताकि हमारा एनवायरनमेंट किस तरीके से हमारे लिए हेल्पफुल होता है, हमें किस तरीके से हर चीज़ प्रोवाइड करता है, सब कुछ हमें इसमें देखना है। चैप्टर सेकंड है ecosystem concept structure pyramid and sequential study, मतलब पारिस्थितिकी तंत्र का अवधारणा, संरचना, पिरामिड और अनुक्रमण की बात करनी है। अब आप जानते हो कि जो हमारा Ecosystem है, ये जो हमारा पारिस्थितिकी तंत्र है, एक जीव दूसरे जीव पर निर्भर रहता है खाने के लिए, काम करने के लिए, हर चीज़ों के लिए। उसके पिरामिड के बारे में बात करेंगे, कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे और अनुक्रमण के बारे में बात करेंगे हम इस चैप्टर सेकंड के अंदर। दोनों मीडियम को लेके चलने वाला हूँ, टेंशन मत लो। थर्ड हमारा चैप्टर आता है Ecosystem की बात करेंगे। यहाँ Biochemical cycle की बात करेंगे, कैसे हमारा जो एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन होता है, एक जगह से दूसरे जगह कैसे हमारी केमिकल का ट्रांसफर होता है, एनर्जी एंड productivity Study की बात करेंगे हम। पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक रासायनिक कर, का, चक्र, कार्य, ऊर्जा प्रवाह और उत्पादकता की बात करेंगे। चैप्टर फोर्थ में अगर हम देखें तो Ecosystem में टाइप और सर्विसेज की बात करेंगे, कितने टाइप के हमारे Ecosystem होते हैं एंड सर्विसेज क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र की सेवाएं क्या है। चैप्टर फिफ्थ हमारा Natural Resources पे है। अब Land Resources की बात करें, हमारे भूमि संसाधन की, उसके ऊपर हम पढ़ेंगे। फिर हमारा जल संसाधन छठा चैप्टर आ जाता है, चैप्टर सिक्स। चैप्टर सेवन जो हमारा नेचुरल रिसोर्स है लेकिन एनर्जी रिसोर्स है, विंड एनर्जी, सारी एनर्जी के बारे में हम इसके अंदर पढ़ते हैं जो एनर्जी रिसोर्सेज के अंदर आ जाता है। फिर हमारा चैप्टर सेवन की बात की। एट्थ में हम क्या पढ़ते हैं, एट्थ हमारा चैप्टर आ जाता है जो पॉल्यूशन पे डिपेंडेंट है। कौन से पे? पॉल्यूशन। अब हम पॉल्यूटेंट की बात करेंगे कि पॉल्यूशन हुआ कैसे, तो वो पॉल्यूटेंट की बात करते हैं। और वो पॉल्यूटेंट कौन से होते हैं, जो अनवांटेड पॉल्यू पार्टिकल होते हैं। लाइक हम ऐसे पार्टिकल जो हम नहीं चाहते लेकिन जाके पानी में जाके मिल जाए तो वाटर पॉल्यूशन कहलाएगा। जब एयर के अंदर मिल जाए अनवांटेड पार्टिकल तो वो एयर पॉल्यूशन कहलाता है। अगर किसी भी चीज़ में जाके अनवांटेड पार्टिकल मिल रहे हैं जो हमारे लिए यूजफुल नहीं है, वो पॉल्यूशन का रीज़न बन जाता है। नेचुरल रिसोर्स में एनर्जी रिसोर्स स्टडी की बात करें हम यहाँ पे ऊर्जा संसाधन की। चैप्टर एट आपका पॉल्यूशन है, एयर का, नॉइस का, न्यूक्लियर पॉल्यूशन की बात करते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। स्टडी में प्रदूषण, वायु, शोर और परमाणु प्रदूषण की बात, ठीक। देन आता है आपका पॉल्यूशन है वाटर, थर्मल, ठीक है। आप वाटर के कारण, थर्मल के कारण और सॉइल पॉल्यूशन की स्टडी करनी है, प्रदूषण, जल, तापीय और मृदा प्रदूषण। चैप्टर टेंथ है आपका सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का, सॉलिड जो है उसका वेस्ट मैनेजमेंट करना है कि कैसे किस तरीके से उसे डिकम्पोज किया जा सकता है, ख़त्म किया जा सकता है, और उसके बारे में पूरा आपको अध्ययन करना है। ये दस चैप्टर में आपके पूरा सिलेबस को कैटेगराइज किया हुआ है। चलिए अब एक नज़र डालते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे, देन स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमने जो क्वेश्चंस आपके मिलेंगे वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में जिस टाइप के आते हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस आपके इसके अंदर आपको प्रोवाइड किए गए हैं। जैसे आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है हमारा, क्या है, define the following is not more than twenty five words. आपको क्या करना है, इसको डिफाइन करना है और डिफाइन में कोई से कितने भी पार्ट आ जाए, हम मैंने यहाँ पे आपको जो पार्ट दिए हैं इनको आपको करना है, ठीक है। अब डिफाइन में सबसे पहला जो डिफाइन द टर्म्स आया हुआ है वो डिफाइन द टर्म क्या आया हुआ आपका, कौन सा है आपका, हाइड्रोस्फीयर। अब हाइड्रोस्फीयर मतलब होता है जलमंडल। अब ये जलमंडल किस तरीके के काम आता है, तो हम कहेंगे कि एक ऐसा एरिया या कह सकते हो एक ऐसी जगह जो पूरी की पूरी जल से घिरी हुई हो। लाइक आप जानते हो कि आपका जो अर्थ सरफेस है उस अर्थ सरफेस का भी आपके पास सेवेंटी परसेंट जो अर्थ सरफेस का है वो पूरा का पूरा जल से घिरा हुआ है, और वही जो जल से घिरा हुआ सरफेस है, एरिया है, उसी को हम जलमंडल के नाम से जानते हैं। और जलमंडल मतलब आपका हाइड्रोस्फीयर में जैसे आपका समुद्र हो गया, लेक्स हो गए, पॉन्ड्स हो गए, ये सभी चीज़ें जो होती है वो जलमंडल के अंतर्गत ही आती है। तो आप समझ जाओगे कि हाइड्रोस्फीयर क्या होता है, एक ऐसा एरिया जो जल से घिरा हुआ हो और अर्थ का सेवेंटी परसेंट जो एरिया है वो पूरा का पूरा जल से घिरा हुआ है, ओशियन, लेक्स एंड रिवर के।
तरह से, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे आ जाता है फर्स्ट जो यहाँ पे हमने देखा, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोस्फीयर की डेफिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग देखो, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख दिया है पृथ्वी का धरातल का लगभग सत्तर फीसदी जो है वो जल से घिरा हुआ है, इसी को हम जलमंडल कहते हैं। कहाँ कहाँ, महासागरों में, आपके झीलों में, नदियों में और तरह तरह की चीज़ों में ये बंटवारा हो रखा है। देन सेकंड आता है आपका लैंड डिग्रेडेशन, मतलब भूमि का अवक्रमण हो जाए, खराब हो जाए, कुछ ज़्यादा ही यूज़ कर लो यार, तो उस टाइम पे क्या होगा, वो भूमि क्या होती जाएगी, धीरे धीरे उपजाऊपन उसमें से ख़त्म होता जाएगा, फर्टिलिटी उसकी ख़त्म होती जाएगी। तो लैंड डिग्रेडेशन का मतलब क्या होता है, उसका ओवर एक्सप्लोटेशन कर दो, मतलब उससे ज़्यादा से ज़्यादा दोहन कर दो कि उसके अंदर की जो फर्टिलिटी जो है खेती करने की हर चीज़ का जो है, ठीक है, प्रॉब्लम जो थी, जो हमारी खेती के लिए जो हमारा काम आता था, सब कुछ वो ख़त्म हो जाए। नील की खेती किस लिए बंद की जाती है, क्योंकि जब नील की खेती कर दी जाती है एक भूमि के ऊपर, तो उसके बाद क्या होता है कि नील की खेती करने के बाद वो भूमि जो होती है पूरी तरह से उसका फर्टिलिटी फर्टिलिटी सिस्टम मतलब एक इफिशियंसी होती है भूमि के अंदर भी पौधों को उगाने की, वो ख़त्म हो जाती है और ज़मीन बंजर बन जाती है। तो ऐसा जब ओवर एक्सप्लोटेशन हो जाता है तो उसे हम लैंड डिग्रेडेशन का नाम दे देते हैं, और इसके कारण सॉइल इरोजन, वाटर का लॉगिंग हो जाता है, है ना, तो मिट्टी के कटाव होना स्टार्ट हो जाते हैं और अपरदन होना स्टार्ट हो जाता है, बाढ़ के आने का रीज़न बन जाता है, सूखा पड़ जाता है। ये लैंड डिग्रेडेशन के कारण ही होता है। सेकंड पॉइंट आपने ये डेफिनेशन में देख लिया। देन थर्ड पॉइंट, कोई भी डाउट हो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, आपका क्लियर करते चलेंगे हम डाउट को, ठीक है। थर्ड पॉइंट है हमारे यहाँ पे सॉइल इरोजन। ये क्या कहलाता है आपका, इसको हम कहते हैं, ये होता है भूमि का आपका मृदा का अपरदन। अब अपरदन मतलब पता है क्या होता है, अपरदन मतलब होता है यहाँ की मिट्टी हवा आई और यहाँ की मिट्टी दूसरी जगह पे क्या चली गई, चली गई। मिट्टी की ऊपरी परत हवा या पानी के कारण एक जगह से दूसरी जगह चली जाए, उसी को हम कहते हैं आपका मृदा का अपरदन हो जाना, सॉइल का इरोजन हो जाना। और इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का, ट्रैवल करवाने का कारण जो बनता है वो आपका या तो एयर बनेगा या तो आपका वाटर बनेगा, पानी बनेगा। इसी को हम क्या कहने लग जाते हैं, सॉइल इरोजन, मृदा का अपरदन। Upper surface of a land move one place to another due to water and wind is known as soil erosion. मतलब आपका इसमें क्या होता है, इसी को हम क्या कहने लग जाते हैं, मृदा के अपरदन। इससे क्या होता है, हमारे जो पार्टिकल्स होते हैं, अच्छे पार्टिकल्स, उनकी भी कमी होती है, वो एक जगह से दूसरे जगह जो होते हैं वो जाना स्टार्ट कर देता है, जिसके कारण क्या मृदा का अपरदन होता है और भूमि की ऊपरी परत के जो कण कण जो होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ठीक है। ठीक, तो ये चीज़ आपका सीट नहीं भरना होता है। ये जी यहाँ पे ये डेफिनेशन टर्म है। अब डेफिनेशन टर्म में आपके कितने भी पार्ट है, इसके दो पार्ट है ना, एक क्वेश्चन के अंदर दो पार्ट है, ए पार्ट बी पार्ट। तो ए पार्ट के अंदर में से आपको ये करना है जो डिफाइन द टर्म्स है, इसके बाद बी पार्ट भी नीचे दिया हुआ है, फिर भर जाएगा आपका सीट, ठीक है। देन आपका क्या आ जाता है यहाँ पे फोर्थ पार्ट के अंदर कौन सा आ जाता है आपका यहाँ पे प्राथमिक उत्पादकता, मतलब यहाँ पे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। अब प्रोडक्टिविटी मतलब जानते हो, जो प्रोडक्ट को बनाता है, नहीं है। हाँ, डायग्राम साथ साथ यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ जिससे आपके रिमेंबर हो जाए, मतलब ये चीज़ देख के ना आप रिमेंबर कर पाओगे इजीली किसी भी चीज़ को, जो इमेज के थ्रू अगर आपने समझ लिया। डायग्राम अगर बना दे तो मच बेटर, अदरवाइज ये डेफिनेशन टर्म में आप डायग्राम जरूरी नहीं है, आप एक फ्लो चार्ट अगर करना चाहते हो तो कर सकते हो। अब यहाँ प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के अंदर क्या आता है, प्राथमिक उत्पादकता का, वो इंसान जो खाना बना रहा है, आप उस खाने को खा रहे हो। आप सिंपल सी बात है कि खाना आप बनाने के लिए जो आप लेके आ रहे हो, घर में जो भी मटेरियल लेके आ रहे हो, वो कहाँ से लेके आ रहे हो? आलू प्याज ये कहाँ से आई? ये उगाया गया। कहाँ से उगाया गया? कि जो हमारे फार्मर्स हैं उन्होंने उगाया, और फार्मर्स ने क्या किया, उन्होंने कृषि की, फार्मिंग की, और फार्मिंग के टाइम पे वो फोटोसिंथेसिस मतलब प्रकाश संश्लेषण किया गया। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है आपका, जो आपकी सनलाइट से एनर्जी को लेके पेड़ पौधे खाना बनाते हैं, और उन खानों के थ्रू वो जो खाना बनाते हैं, फल पकाते हैं, उस खाने को हम छीन लेते हैं और छीनने के बाद हम खा लेते हैं। तो इससे एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। लेकिन जिसने खाना फर्स्ट टाइम बनाया वही कहलाता है प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी मतलब क्या होता है, जो प्लांट होते हैं वो बायोमास जो होती है वो एरिया यूनिट प्रोडक्ट को प्रकाश संश्लेषण करके मतलब फोटोसिंथेसिस करके एनर्जी को क्या करते हैं, स्टार्च के रूप में जो स्टोर कर लेते हैं और स्टोर एनर्जी को फलों के रूप में हमें प्रोवाइड कर देते हैं। इसी को हम प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के नाम से जानते हैं, प्राथमिक उत्पादकता। फिफ्थ आता है आपका जियोथर्मल एनर्जी, जिसे हम भूतापीय ऊर्जा के नाम से जानते हैं। अब भूतापीय मतलब जियो मतलब आप जानते हो अर्थ होता है, जियो का मतलब क्या होता है आपका अर्थ, और थर्मल मतलब क्या होता है आपका हीट, एनर्जी मतलब आप जानते ही हो, मतलब doing work, efficiency of doing work, किसी कार्य को या किसी काम को करने की क्षमता, ठीक है, उसी को हम एनर्जी कहते हैं। किसी काम को कितनी तेजी से कर सकते हो उसी को एनर्जी कहोगे। अब क्या हुआ, अर्थ से एनर्जी निकलती है। लाइक मैंने क्या कहा, आपका कुल्लू हो गया, सोहान हो गया, ये हरियाणा के अंदर है, ठीक है, मणिकरण हो गया। ये जगह पे क्या होता है ना कि अर्थ से क्या होते हैं, अर्थ से कुछ हीट प्रोड्यूस होते हैं। उस हीट को, हीट एनर्जी का हम यूज़ क्या करते हैं, उस हीट एनर्जी को जब वो बाहर आती है तो उस हीट एनर्जी का यूज़ हम टरबाइन को घुमाने में कर लेते हैं, और वो टरबाइन से हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी प्रोड्यूस हो जाती है। क्या हो जाती है, हमारी विद्युत एनर्जी प्रोड्यूस हो जाती है। इसी एनर्जी को प्रोड्यूस करके हम क्या करते हैं, अर्थ एनर्जी, जियोथर्मल एनर्जी का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है हमारा, ठीक, तो इससे क्या होता है आपका जो भी जियोथर्मल एनर्जी है वो जियोथर्मल भूतापीय एनर्जी का कारण बनता है कि अर्थ सरफेस से जो एनर्जी निकलती है उस एनर्जी को हम इलेक्-, जो एनर्जी निकल रही है, ऊष्मा निकल रही है, मान लो भाप निकल रही है, सपोज मानो वो भाप का हमने क्या किया, एक टरबाइन रख दिया यहाँ पे, इस टरबाइन को रखा तो टरबाइन घूमने लग गई। अब घूमेगी तो कोई चीज़ चलने लगेगी, चलने लगेगी तो वो एनर्जी तो देगी हमें, तो चलने की वजह से क्या करती है, वो एनर्जी को प्रोड्यूस करना स्टार्ट करती है। गतिज ऊर्जा के बारे में एक वर्ड सुना आपने, गतिज मतलब होता है चलने के कारण जो ऊर्जा प्रोड्यूस होती है। तो उससे हमने क्या किया, गतिज ऊर्जा प्रोड्यूस हुई और यही हमारा जियोथर्मल एनर्जी के नाम से जाना जाने लग गया। हो गया जियोथर्मल।
देन आते हैं हम नेक्स्ट, आपका कौन सा पॉइंट आ गया, लिथोस्फीयर। और लिथोस्फीयर क्या होता है आपका, स्थल मंडल, ठीक है। डाउट कोई नहीं है ना, ठीक है, चलिए चलते हैं फिर। इसके बाद क्या आता है आपका, यहाँ पे लिथोस्फीयर की बात करते हैं हम। लिथोस्फीयर मतलब स्थल मंडल। अब स्थल मंडल कौन से होते हैं, एक हमारा अर्थ सरफेस का सबसे ऊपरी परत, जहाँ पे क्या होते हैं, माउंट क्या होता है आपका, माउंटेन होता है, प्लेट्यू होता है, प्लेन होता है, वैली होता है ना, पठार हो गया, पहाड़ हो गए, ये सभी चीज़ क्या है, ये तो हमारे अर्थ सरफेस के सबसे ऊपरी वाले भाग में ही तो है, उन्हें ही हम लिथोस्फीयर के नाम से जानने लगते हैं। जहाँ रॉक्स हो गए, मिनरल्स जो होते हैं ये प्रोवाइड होते हैं, रॉक्स मिनरल्स हमारे खनिज पदार्थ पर हमें मिलते हैं, उन्हीं को हम लिथोस्फीयर स्थल मंडल के नाम से जानते हैं। माउंट एवरेस्ट जो है सबसे हाईएस्ट लिथोस्फीयर के अंदर आता है, क्योंकि ये हमारा सबसे ऊंचा कहलाता है, है ना, ठीक, सबसे जानते हो ना, सबसे ऊंचा हमारा एवरेस्ट ही है, तो ये हमारा लिथोस्फीयर आ गया। देन हम आते हैं सेवन्थ पॉइंट पे, और वो सेवन्थ पॉइंट हमारा क्या है, हैजार्ड वेस्टेज। अब यहाँ पे वेस्टेज की बात करेंगे तो अब यहाँ पे हमने क्या बोला, खतरनाक अपशिष्ट पदार्थ। अब अपशिष्ट आपने पन्नी वन्नी तो जानते ही हो कि आपने पॉलीथीन वगैरह ये सब फेंक दिया तब की बात तो अलग है। अब आपने हैजार्डियस वेस्ट को फेंक दिया, खतरनाक वेस्ट मटेरियल, कुछ केमिकल वगैरह हो गए, इन सब चीज़ों को हैजार्ड वेस्ट जो होते हैं वो potential pose to hazard the risk human animal health and environment. कुछ केमिकल वगैरह इस तरीके से आपने फेंक दिया, वो कभी केमिकल जो होता है वो हमारे अर्थ सरफेस को तो इम्पैक्ट करेगा ही करेगा, बट वो केमिकल के थ्रू जो गैसेस निकल रही है, गैस जो निकलेगी वो हमारे हेल्थ को भी इम्पैक्ट करना स्टार्ट कर देगी। क्या करने लग जाएगी, हेल्थ को भी इम्पैक्ट करना स्टार्ट कर देगी। उसकी वजह से हमारा हेल्थ खराब होगा, और उसकी वजह से हेल्थ खराब होने लग गया तो हमारी प्रोडक्टिविटी भी खराब होगी। तो क्योंकि वेस्ट मटेरियल जो होता है वो हमेशा क्या करता है, आपकी कुछ ना कुछ गैसेज जो होती है वो प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देता है। हैजार्डियस वेस्ट जो होता है वो कोई भी चीज़ हो गया, जैसे पेट्रोलियम की रिफाइनिंग के थ्रू जो मटेरियल निकलता है, पेट्रोकेमिकल जो होते हैं, ठीक है, आपके एल्यूमिनियम हो गया, ये सारी चीज़ें जो होती है वो डिकम्पोज नहीं होती है, तो ये गैसेस को प्रोड्यूस करती है, और वही गैसेस जो होती है वो हमारे हेल्थ के लिए हानिकारक बनती है, क्योंकि हम क्या करते हैं, इनहेल करते हैं गैसेस को, हम ऑक्सीजन लेते हैं, और ऑक्सीजन के साथ साथ कभी कभी क्या होता है कि जब हम ज़्यादा तेज़ी से सांस लेना स्टार्ट करते हैं तो हम माउथ को ओपन कर लेते हैं, मुंह को ओपन करने के बाद वहाँ से सांस लेना स्टार्ट करते हैं, तो जो पार्टिकल होते हैं वो डायरेक्ट हमारे लंग्स में चले जाते हैं, और लंग्स में जाके वो क्या करते हैं, हमारी छाती में, और वहाँ जाने के बाद वो फेफड़ों में जाके हमें एक अस्थमा की बीमारी, आप जानते हो ना, सिंपल सूदिंग लैंग्वेज में कहा जाए तो अस्थमा की बीमारी सबसे इस टाइम की इम्पोर्टेंट बोला जाए तो सभी को ज़्यादातर केस में जो ये हमारी पॉल्यूशन हो रही है इसकी वजह से होना ऑब्वियस सी बात हो गई है, है ना, कि हो ही जाती है।
तो खतरनाक अपशिष्ट का हो गया। फिर डैम की बात की जाए तो आप जानते हो कि बांध एक ऐसा सिस्टम है, या कह सकते हो कि एक ऐसा संग्रहालय मान लो पानी के लिए, जगह मान लो, जिस जगह का यूज़ हम क्या करते हैं, कभी हमें कृषि में पानी का यूज़ करना पड़े, है ना, तो वाटर का स्टोरेज जो होता है वो हम क्या करते हैं, बांधों के निर्माण करके किया जाता है। और हमारे जो ये आज़ादी हुई है, आज़ादी के बाद, इंडिपेंडेंस के बाद हमने 700 से ज़्यादा डैम जो है वो हमने बना लिया। टिहरी बांध के बारे में आप जानते होंगे सबके सब, है ना। तो ये बांधों को क्या किया जाता है, इसके अंदर पशुपालन कर लिया जाता है, सिंचाई के लिए पानी का यूज़ कर लिया जाता है। तो पानी का स्टोर कर लो और स्टोर करने के बाद जब भी आपको ज़रूरत पड़े उसके पानी को निकाल लो, डैम बना के, इससे फ़ायदा हो जाता है। और भारत में सिंचाई के लिए सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाने वाला पार्ट है वो यही है, बांध। इसी से हम पानी का यूज़ करते हैं और इस पानी का यूज़ करके हम सिंचाई किया जा करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये जो फर्स्ट पार्ट होता है वो पूरा पूरा डेफिनेशन टर्म जो मैंने यूज़ किए आपको प्रोवाइड किए, ये सारे के सारे डेफिनेशन टर्म हमारे यहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं। देन आते हैं हम सेकंड पार्ट पे इसके, जो है हमारा क्या सही और गलत, मतलब ट्रू और फॉल्स बताना है। ये हमारा क्या होता है ना, कॉन्सेप्चुअल बेस होता है। ट्रू फॉल्स क्या होता है, कॉन्सेप्चुअल बेस। अब आपको कॉन्सेप्चुअल बेस देखो कैसे, जैसे फर्स्ट पार्ट बोला है United Nation has the formulated 15 sustainable development goals. संयुक्त राज्य ने 15 सतत विकास लक्ष्य तैयार किए। क्या आप सभी जानते हो इसका आंसर क्या है? 15 किए हैं या उससे ज़्यादा किए? 15 किए या उससे ज़्यादा किए? किसी को कोई जानता है इसके बारे में? ट्रू है या फॉल्स है? मैं इसको नीचे कर देता हूँ, कहीं आप सब आंसर देखो फिर बोला भैया ट्रू है। बताओ जल्दी से, ट्रू है या फॉल्स है? क्वालिटी को चेंज कीजिए, आपको दिख जाएगा। क्वालिटी को चेंज कीजिए, दिख जाएगा। अब ट्रू और फॉल्स की अगर हम बात करें तो ट्रू और फॉल्स में क्या होता है? ट्रू और फॉल्स की अगर हम बात करें, नहीं है, ठीक है। ट्रू और फॉल्स की बात करें तो हम यूनाइटेड नेशन में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के जो लॉज बनाए गए हैं वो 17 बनाए गए हैं। S D G, S D G के 17 रूल बनाए गए हैं, लेकिन इसने क्या बोला 15, तो इसलिए ये क्या हो गया आपका फॉल्स, गलत हो गया। अब इसने बोला है plastic straw is example of a single use plastic. जो आप प्लास्टिक स्ट्रॉ यूज करते हो वो क्या सिंगल यूज है, एक बार यूज करो और फेंको? बिल्कुल सही बोला है, यूज करो फेंको, ऐसा ही माल होता है ये तो, ठीक है। एंड थर्ड होता है e waste is a biodegradable waste होता है। जो ई कचरा होता है, ई कचरा मीन्स आप इलेक्ट्रॉनिक कचरा की बात कर सकते हो, जैसे टीवी हो गया, रिमोट हो गया, ये सब कचरे जो होते हैं वो ई कचरे के अंदर आते हैं। ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं, मतलब आपके बायोडिग्रेडेबल मतलब क्या होते हैं, जो बैक्टीरिया हुआ, छोटे छोटे बैक्टीरिया, वो क्या इसको क्या कर देते हैं, क्या डिकम्पोज कर पाते हैं? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। अब मैंने क्या बोला कि रिमोट फेंक दिया मैंने, रिमोट के अंदर आप जानते हो ना छोटा सा एक मदरबोर्ड निकलता है, क्या मदरबोर्ड को डिकम्पोज कर देगा वो बैक्टीरिया? नहीं करेगा ना। तो इसलिए क्या होगा, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है तो नहीं है, फॉल्स, इसको कैसे कर देगा, है ना।
फोर्थ है आपका Appiko movement tooks place in the state of Uttar Pradesh. क्या अपिको आंदोलन उत्तर प्रदेश में स्टार्ट हुआ था? तो ये बात बिल्कुल गलत बोली है इसने, कन्नड़ में स्टेट हुआ था, मतलब कनाडा में स्टेट शुरू हुआ था, यहाँ पे नहीं। और ये अपिको आंदोलन सब जानते होंगे, सुंदरलाल बहुगुणा के बारे में तो कौन नहीं जानता होगा, है ना, जिन्होंने चिपकू आंदोलन का फादर कहा जाता है, जिन्हें 1973 में उन्होंने स्टार्ट किया था। उसके बाद ही 10 साल बाद ही 1983 में आपका ये अपिको मूवमेंट स्टार्ट हुआ कनाडा के अंदर, ठीक है, ठीक। तो फॉल। अब desert are the highly productive ecosystem क्या होता है? रेगिस्तान क्या अत्यधिक उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्र होता है? बिल्कुल नहीं। अब डेजर्ट के अंदर आप जानते हो सबसे ज़्यादा हीट होता है, वहाँ पानी की वाटर हाई नहीं, तो कहाँ से वहाँ पे प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी भैया? प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए पानी चाहिए होता है, हीट चाहिए होता है, क्लोरोफिल चाहिए होता है, पानी तो है ही नहीं भैया, तो है क्या वहाँ सिर्फ हीट, हीट से थोड़ी ना खाना बन जाता है, तो इसलिए ये भी फॉल्स में आएगा। Renewable energy resource are also called the conventional energy resource. क्या बोला इसने? अक्षय ऊर्जा, वाह क्या बात है। संसाधनों को पारंपरिक अक्षय ऊर्जा को नवीकरणीय ऊर्जा के नाम से भी जानते हैं, याद रखना इसको हम नवीकरणीय ऊर्जा के भी कहते हैं। अक्षय और नवीकरणीय दोनों सेम है। क्या इसको हम पारंपरिक ऊर्जा संसाधन भी कह सकते हैं? बिल्कुल नहीं कह सकते। पारंपरिक मतलब क्या हुआ, जो घरेलू यूज में यूज हो रहा है, और घरेलू यूज में गोबर गैस ये सब चीज़ें यूज करते हो जो खत्म हो जाए एक वक्त में आके, है ना, एक वक्त में आके वो खत्म हो जाएगा, उसे हम कन्वेंशनल कहेंगे। लेकिन रिन्यूएबल रिसोर्सेज तो वो होते हैं ना जो खत्म नहीं होंगे, जैसे सोलर एनर्जी हो गया आपका, ये सारे एनर्जी जो होते हैं वो रिन्यूएबल रिसोर्सेज के अंदर आते हैं। सौर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, है ना, जियो थर्मल एनर्जी हो गया, ये सारे रिन्यूएबल में, ठीक है, किसके अंदर आते हैं? नवीकरणीय ऊर्जा में। लेकिन कन्वेंशनल कौन होता है? जो घरेलू यूज, डोमेस्टिक यूज में यूज कर लिया जाता है। जीवाश्म ईंधन जो है ये इसके अंदर ही आता है, हम इसको कहते हैं ये। चलो बहुत अच्छा। अब हम क्या बात करते हैं, नेक्स्ट आपका पार्ट आ गया है सेवन्थ पार्ट, इसको भी देख लेते हैं। सेवन्थ पार्ट में क्या बोला इसने, सेवन्थ पार्ट के अंदर आपका कि पी एम टेन, ये क्या है, पी एम टेन पार्टिकल का, पार्टिकल की साइज को मेजर करने के लिए लिखा जाता है, याद रखना। Has the larger diameter as compare to P M two point five. बात टेन और टू पॉइंट फाइव से ही ले लो, क्या होता है ये माइक्रोमीटर में होता है, और क्या जो पार्टिकल का साइज होता है, और ये पी एम टेन जो होता है उसका हायर डायामीटर होता है, क्योंकि पार्टिकल की साइज आपकी टेन है सपोज मानो, और यहाँ पे पार्टिकल की साइज टू पॉइंट फाइव है। ये जब इनहेल करता है ना तो आपके लंग्स के अंदर एक परत बना लेता है, क्योंकि ये बहुत छोटे पार्टिकल होते हैं, तो आपके फेफड़े के अंदर जाके क्या कर देते हैं, ये आपके वहाँ पे एक पार्टिकल का एक लेयर बना देते हैं। और पी एम टेन जो होता है हाईली हाई होता है, तो ये पार्टिकल जाके आपके अंदर जो शरीर में जो होता है वो बहुत ज़्यादा लंग्स के अंदर लंग्स की प्रॉब्लम जो क्रिएट करने का रीज़न बनता है वो ये पी एम टेन वाले पार्टिकल्स के ही बनते हैं। तो इसने हायर डायमीटर पूछा है तो बिल्कुल सही बोला है कि हायर डायमीटर होता है पी एम टेन का। अब इसने बोला है एट्थ में कि mangrove forest are the highly productive ecosystem. Mangrove one जो होता है अत्यधिक उत्पादक पारिस्थितिक तंत्र में होता है। तो मैंग्रोव वन में जो वाटर होता है, पानी होता है।
हाईली एनर्जी प्रोड्यूस किया जाता है, सब कुछ आपको बिल्कुल लिमिटेड मात्रा में मिलती है जो एक पौधे को चाहिए काम करने के लिए या पौधे को फलों को या सब्जियों को पकाने के लिए, उगाने के लिए। तो बिल्कुल मैंग्रोव फॉरेस्ट जो होता है वो प्रोडक्टिव Ecosystem के अंदर आता है, तो ट्रू आ जाएगा। तो ट्रू फॉल्स के थ्रू हमने फर्स्ट क्वेश्चन यहीं पे पूरा का पूरा खत्म कर लिया। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको फर्स्ट क्वेश्चन ईजिली तरीके से समझ भी आ गया होगा और मज़ा भी आ गया होगा। अब हम शॉर्ट नोट्स पे आए हैं। शॉर्ट नोट्स अब हम एक्सप्लेनेशन भी साथ साथ करते चलेंगे, और क्योंकि टाइम कम है तो हम क्वेश्चन को उस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे ताकि आपके माइंड में छप जाए और एक बार आपको पढ़ने की भी जरूरत ना पड़े इस नोट्स को। लेकिन वैसे मैंने ये नोट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दी है, आप ज़रूर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। क्योंकि नोट्स जो बनाए जाते हैं ना वो बहुत अच्छे तरीके से आपके अकॉर्डिंग कि आप समझ सको, इसी के अकॉर्डिंग आपको बनाए जाते हैं। ठीक है, एक बार आप क्वालिटी को चेंज कीजिए ना, ऊपर क्वालिटी आ रही होगी उसके ऊपर। मैं जैसे अभी अपने फ़ोन के अंदर मैंने ऑन कर रखा है तो क्वालिटी के ऊपर मैंने क्या कर रखा, अभी ऑटो आ रहा है, तो एडवांस के अंदर जाके मैंने टेन एटी पी कर लिया है। उस टेन एटी पी को सिलेक्ट कीजिए, आपकी देखो वीडियो बिल्कुल क्लियर दिख रही है, कितना मस्त सा दिख रहा है, है ना। तो एक बार उसे क्वालिटी को चेंज कीजिए, आपको ईजिली तरीके से अच्छे से दिखने लग जाए। अब क्या है, शॉर्ट नोट्स आ गए हैं हमारे। शॉर्ट नोट्स क्या होते हैं? शॉर्ट नोट्स आपके संक्षिप्त में लिखना होता है जिसके बारे में आपसे पूछा जाता है। इसने बोला है टुंड्रा के बारे में लिखना है। अब टुंड्रा क्या होता है? ये टुंड्रा जो वर्ड आया है वो क्या होता है? ये हाई ग्राउंड और tree less mountain path, mountain less या माउंटेन पाथ होता है। एक ऊंचा एरिया या ऊंचा सरफेस या ऊंची जगह जहां पे एक भी पेड़ या एक भी पौधे जो हैं वो अवेलेबल ना हो। लाइक मान लो कि आपका एक कौन सा माउंटेन जो बोला जाए तो वो हमारा कौन सा माउंटेन होता है जिसके ऊपर पेड़ नहीं होते? जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स के अंदर, जिस पे एक भी पेड़ नहीं होते उस माउंटेन को क्या कहा जाता है? हिमालय। क्या कहा जाता है? हिमालय। उस पर पेड़ नहीं होंगे, ओनली बर्फ से पूरा का पूरा वो ढका हुआ होता है। तो ऐसा बायोम, एक वर्ड आया है कि टुंड्रा को बायोम कहा जाता है। बायोम क्या होता है कि जिसका एरिया जो होता है, एरिया में एरिया में वेदर की बात की जाए, जियोग्राफिकल सरफेस की बात की जाए, वहाँ के रहने वाले निवासियों की बात की जाए, वो सभी के सभी एक Ecosystem में बंधे रहते हैं और सभी एक जैसे रहते हैं, उन्हें ही हम बायोम के नाम से जानने लग जाते हैं। अब बायोम में क्या होता है, ठीक है, हाँ, स्नो वगैरह जो होती है वो उसके ऊपर मिलती है, और एक हाई एल्टीट्यूड पे एक ठंडा मौसम जैसा एरिया होता है ये टुंड्रा, और जहाँ पे जो आपकी ट्री होती है वो एक भी ट्री आपकी अवेलेबल नहीं होगी, वहाँ पे एक भी पौधे अवेलेबल नहीं होंगे। वहाँ के जो वाइल्ड लाइफ होती है, अब ऐसा तो नहीं होगा, है ना। हिंदी में भी समझा तो बिल्कुल हिंदी में भी समझा देते हैं। देखो ना क्या होता है कि फिनिश भाषा जो होती है इसमें उच्च भूमि और वृक्षहीन पर्वतीय रास्ता होता है, ठीक है। अब क्या हुआ कि जहाँ ऊंची भूमि है आपकी और वहाँ पे कोई भी एक पौधा भी अवेलेबल नहीं है या एक भी पेड़ अवेलेबल नहीं है, उस जगह को हम टुंड्रा के नाम से जानना स्टार्ट कर देते हैं। और जहाँ पे क्या होता है, कम तापमान होता है, ठंडा इलाका होता है, और उस ठंडे इलाके के कारण क्या होता है, वहाँ पे स्नो होती है, और स्नो के कारण ही वहाँ पे हिमालय हिमालयज मिलते हैं। और आप स्पेशली जो हिमालय देख पाओगे, कभी आप सभी ने ट्रैवल किया हो या केदारनाथ तक आप पहुँचे हो, तो वहाँ पे आप सामने से हिमालय को बिल्कुल पास से देख पाओगे कि हिमालय किस तरीके से बर्फ़ से घिरा हुआ होता है, है ना। बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है। और यहाँ का जो बोला जाए हमारा, यहाँ की बातें की जाए तो यहाँ पे जो ठंडा शीतल वातावरण होता है, जो हमारा वाइल्ड जो हमारा वातावरण होता है वो बहुत ज़्यादा ही कोल्ड होता है, जिसकी वजह से स्नोफॉल होता है। और स्नोफॉल के कारण यहाँ पे ट्री एक भी प्रेजेंस नहीं होते हैं। और यहाँ की जो वाइल्ड लाइफ होती है वो इसी ठंडे एरिया के अकॉर्डिंग होती है। यहाँ नहीं कि मैं यहाँ के जो दिल्ली वगैरह के जो वो हैं डॉग हैं उन्हें मैं उन ठंडे इलाके में ले जाके रख दूँ, तो वो वहाँ के इन्वायरमेंट के साथ इको फ्रेंडली नहीं हो पाएंगे और ख़त्म हो जाएंगे। तो उनको इको फ्रेंडली होने के लिए वहाँ ठंडे इलाके में ठंडे लो, लोग ही आपको अच्छे तरीके से मैनेज कर पाते हैं। हाँ ठीक है, तो हिंदी में भी मैंने बता दिया, इंग्लिश में भी। टुंड्रा के अं-, अंदर टुंड्रा के बारे में आपने अच्छे तरीके से समझ लिया, बस इतना आपने समझ लिया है कि अच्छे तरीके से आप लिख सकते हो। टुंड्रा क्या है कि नेचुरल ब्यूटी होती है। अब देखो बर्फ़ वाले इलाका, मनाली जैसे इलाके को अगर आप देखोगे तो आपको क्या लगता है कि भैया एक बार मेरा मन बनता है कि मैं वहाँ पे जाऊँ, लगता है ना सबको, सबको लगता है। तो एक बार आपको वहाँ पे वो जो ब्यूटी होती है ना वो देखने ज़रूर जाना चाहिए। अब क्या है, रिवर वाटर कॉन्फ्लिक्ट की बात आई है, नदी जल संघर्ष की बात आई है। अब एक नदी दो देशों से होकर गुजरना स्टार्ट कर दे तो पता है देशवासी क्या सोचते हैं, देश वाले क्या सोचते हैं कि मेरे मेरे पास से ये नदी गुजर रही है, मतलब ये नदी मेरी, मेरा कब्जा। मतलब ये नहीं सोचेंगे कि ये तो नेचुरल रिसोर्स है यार, रिवर क्या है, नेचुरल रिसोर्स है, नेचर ने हमें दिया है, आ रहा है तो दोनों यूज़ करो ना, मना किसको किया गया। लेकिन ना ये मेरे जगह से आ रहा है तो ये मेरी है, दूसरा कैसे यूज़ कर लेगा। इसको लेके कॉन्फ्लिक्ट चला था हमारे इंडस वाटर जो ट्रीटी है, मतलब हमारा जो सिंधु जल संधि है पाकिस्तान के बीच में हुआ है, क्योंकि इसमें क्या होता है बहुत सारे वाटर जो होते हैं वो दोनों के लिए कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था कि मैं यूज़ करूँगा, मैं, इसके लिए हमारा कॉन्फ्लिक्ट चला। क्योंकि आप जानते हो कि आज जो जल की है बढ़ती जनसंख्या जो है, ठीक है, बढ़ती जो जनसंख्या उनके पानी की जो डिमांड है वो बढ़ती जा रही है, और पानी की डिमांड बढ़ रही है क्योंकि हमारा जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है वो बढ़ रहा है, लाइफ स्टाइल है वो बढ़ रहा है, है ना, इंडस्ट्री कारखाने बढ़ेंगे, हमारी डिमांड बढ़ रही है, सभी कुछ बढ़ेगा तो पानी की डिमांड भी तो बढ़नी स्टार्ट होगी। अब पानी को हम रिवर से ही तो पूरा कवर करेंगे, और इसके लिए हमारा क्या होता है ज़्यादातर यूज़ में कॉन्फ्लिक्ट होना लग जाता है, और उस कॉन्फ्लिक्ट को हम बचाने के लिए, कॉन्फ्लिक्ट को कंट्रोल करने के लिए हमें संधि करना पड़ता है। और उस संधि के लिए हम क्या करते हैं, संधि जैसे हमारा इंडस वाटर ट्रीटी हुई है वैसे ही हम किसी और से भी करते हैं। आप जानते हो कि हमारे अंदर जो है, हमारा जो यहाँ इंडिया की बात करें तो हम संघवाद है। संघवाद मतलब यहाँ पे क्या होता है, फेडरल सिस्टम है।
शक्तियों का बंटवारा हो रखा है सेंट्रल और और आपकी स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, तो इन्हीं को हम संघवाद या आपका वर्ड बोला जाए फेडरल सिस्टम कहते हैं। इन्हीं के बीच में थोड़े बहुत कॉन्फ्लिक्ट होते रहते हैं। इन कॉन्फ्लिक्ट को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, एक संधि कर लेते हैं ताकि भैया हम भी यूज़ करें, तुम भी यूज़ करो, तुम भी खुश रहो, हम भी खुश रहे। ये नेचर द्वारा दिया गया, हम नेचर के थ्रू ही काम कर रहे हैं। तो ये हमारा रिवर वाटर कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म करने का तरीका होता है और रिवर वाटर कॉन्फ्लिक्ट किस तरीके से राइज होता है उसके बारे में हमने देखा। देन थर्ड हमारा आ जाता है, हमने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके आपको प्रोवाइड किया ये नोट्स को, ठीक। थर्ड है हमारा गंगा एक्शन प्लान। अब ये गंगा एक्शन प्लान क्या है? ये गंगा एक्शन प्लान एक ऐसा प्लान है, आप जानते हो कि हमारे यहाँ पे जो गंगा नदी है उसको सबसे पवित्र नदी के रूप में जाना जाता है। स्पिरिचुअलिटी, हमारे अंदर पूजा, किसी भी वर्कशिप के लिए, है ना, सभी चीज़ के लिए हम इस गंगा के पानी को इतना शुद्ध मानते हैं कि अगर हम किसी भी चीज़ में कोई भी काम हो गया है ना, अगर गंगा का पानी का एक बूंद भी हमारे ऊपर चल जाए तो हम शुद्ध अपने आप को मानते हैं, है ना, ये कल्चरल है हमारा। तो इसी तरीके से गंगा के अंदर, गंगा के पानी का जो हमारी शुद्ध जो है सिविलाइजेशन हमारा चल रहा है, गंगा का संस्कृति हमारी चल रही है, वो हमारा शुद्ध पानी के रूप में माना जाता है। बट अब जाके इस मान्यता को प्राप्त है और ये हमारा नेशनल रिवर के नाम से भी जाना जाता है, गंगा को हम नेशनल रिवर के नाम से भी जानते हैं। बट गंगा एक्शन प्लान के अकॉर्डिंग क्यों चलाया गया इसको? चलाने का रीज़न इतना था कि जो हमारे आज के जो बढ़ती जनसंख्या वो इतना ज़्यादा से ज़्यादा पॉल्यूशन जो है, ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट मटेरियल जो है इस पानी के अंदर इतना ज़्यादा डाल रही है कि आज गंगा के पानी को भी हम देखें तो इतना ज़्यादा मैला कर दिया गया, इतनी ज़्यादा मिट्टी, इतनी ज़्यादा उसमें पॉल्यूशन के पॉल्यूटेंट डाल दिए गए हैं, जिससे हमें लगता है कि वो जो पानी है, ऐसे देखा जाए तो पानी के अकॉर्डिंग वो पानी को भी हमने इतना ज़्यादा गंदा कर दिया। लाइक बनारस के पानी को देखो, गंगा के पानी को, अकॉर्डिंग टू एस्टिमेट लगाया गया कि ten lakh ninety thousand kilogram toxic wastage, ठीक है, जहरीले पदार्थ, और तेरह लाख डोमेस्टिक जो आप घर में यूज़ करने वाले कचरे होते हैं उनको जो है वो डेली रूप में रिवर से क्या किया जाता है, यूपी सिटीज़ के अंदर, बनारस यूपी के अंदर उसमें क्या किया गया है, पानी के अंदर भेजा जाता है, जिसके कारण क्या किया गया, गंगा का पानी बहुत ज़्यादा मैला हो गया। बनारस का पानी इतना ज़्यादा मैला है, इतना ज़्यादा पानी को गंदा कर दिया गया है, उसमें नहाने में भी आप सोचते हो कि ओ भाई क्या हो गया है ना। तो इसके लिए जो जीएपी जो है वो आपका गंगा एक्शन प्लान जो है 1985 में स्टार्ट किया गया, सेकंड बार 1995 के अंदर कंप्लीट किया गया और 1999 के अंदर इसे दोबारा से इसके ऊपर work करवाया गया। अब क्या किया गया है, इसमें फिर देशों को भी शामिल किया गया ताकि उनसे हम सब्सिडी ले सकें और हम इनसे जो है कुछ एक्शन के लिए हम कुछ फ़ायदे ले सकें। तो इसमें हमारा जो था यमुना पानी के, यमुना के पानी के बारे में तो सभी जानते होंगे यार, सबसे ज़्यादा गंदा पानी अभी इस टाइम पे यमुना का पानी को हम डेली सफाई के लिए चलाते हैं। क्योंकि हमें क्या करना पड़ेगा, जागरूक करना पड़ेगा लोगों को, हमें क्या करना पड़ेगा, अवेयर करना पड़ेगा, क्योंकि अवेयर करोगे तभी वो उससे दूर भागेंगे, वरना सोचेंगे सब फेंक रहे हैं हम भी फेंक देते हैं, है ना। तो क्या किया गया है, नीदरलैंड और जापान जो है उनसे वाटर क्लीन जो के ऊपर सब्सिडी ली गई है, और यमुना और गोमती नदी को भी गंगा के साथ साथ ऐड कर लिया गया है, क्योंकि इनको भी साथ साथ में साफ़ करना है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब पानी को साफ़ करने के लिए नीदरलैंड और जापान से सब्सिडी ली गई है, गैपिंग प्रोजेक्ट चलाया गया, यमुना और गोमती नदी को भी इसमें शामिल कर लिया गया। अब सफाई के लिए एन जी पी आर ए, ठीक है, इसने टेन करोड़ रुपए का योगदान दिया है ताकि जो है कि हम इसको सफाई कर सकें। और हमारे श्री नरेंद्र मोदी जी ने नरेंद्र मोदी जी ने 2015 में नमामि गंगे नाम से एक स्कीम चलाई, जिसकी योजना के तहत हमें क्या किया गया, ट्वेंटी करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई, जिससे कि हम गंगा और ये जो रिवर्स हैं इनको सफाई करवा सकें, ठीक है। तो नमामि गंगा 2015 के अंदर स्टार्ट हो। तो ये गंगा जो है हमारा एक्शन प्लान है वो बहुत समय से चल रहा है, और ज़्यादातर रूप में आप देखा जाए तो हमारी पानी जो है वो सफाई भी हुई है। लेकिन हम देखें तो अब पानी जो होती है साफ़ होती है, लेकिन फिर हम इस उसका यूज़ जो है पानी के अंदर हम बहुत सारी चीज़ों को क्या करते हैं, पानी के अंदर प्रोवाइड फेंक देते हैं, कचरा हो गया, वेस्ट मटेरियल हो, जिसकी वजह से वो ख़राब हो जाता है। हिंदी में साथ साथ करते चल रहा हूँ मैं, बोल तो मैं हिंदी में रहा हूँ, कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे सब कुछ आपको हिंदी में बताते चलता हूँ। Wait, don't worry don't worry. Harmful impact of mining environment, मतलब पर्यावरण पर खनन का हानिकारक प्रभाव क्या पड़ता है। आप क्या कर रहे हो, आप खनन कर रहे हो, माइनिंग कर रहे हो आप। तो माइनिंग का मतलब क्या होता है कि धरती का धरती को खोदो और वहाँ से जो हमारे लिए प्रॉफिटेबल है उस मटेरियल को बाहर निकाल लो, यही तो कहलाता है। उसी को हम क्या कहने लग जाते हैं, हमारे लिए माइनिंग करना। माइनिंग मतलब मिनरल्स या ओर्स को हमारे वहाँ से निकालना ताकि वो हमारे लिए प्रॉफिटेबल हो। बट अगर आप माइनिंग करोगे, खनन करोगे, तो खनन करने के लिए वहाँ पे जो पेड़ पौधे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधों को, ट्रीज़ को आप कट करना स्टार्ट कर दोगे, जिससे क्या होगा, अगर ट्रीज़ कटना स्टार्ट होंगे तो वहाँ के जो जल है, जल पानी हुआ, लैंडस्लाइड होना, ये सभी चीज़ें क्या होगी, भूस्खलन होना स्टार्ट हो जाएगा। और मृदा का अपरदन सबसे बड़ी चीज़ होती है कि पेड़ ही जो है, पेड़ पौधे ही है, वो मृदा को दबा के पकड़ के रखते हैं। बट अगर पेड़ों को हम काट देंगे तो मृदा खुली हो जाएगी और हवा आएगी, इस मृदा को एक जगह से दूसरी जगह लेके चल जाएगी, मृदा का अपरदन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, इरोजन स्टार्ट हो जाएगा, जिससे हमारे न्यू लैंड फॉर्म जो होंगी वो दिक्कत करेगी। और जितनी ज़्यादा माइनिंग खनन हम करेंगे, उसकी खनन की वजह से गैसेज निकलती है, वो गैस एयर में जाके मिल जाएगी, एयर मतलब हमारी वायु में मिलेगी, और वायु में मिलने के बाद वायु प्रदूषण, पानी में जाएगा जल प्रदूषण, मृदा में मिलेगा तो मृदा प्रदूषण, इस तरीके के तीन तरह के जो पॉल्यूशन है वो हमारे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे।
और ये टॉक्सिक गैसेस जो मिलती है वो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा क्या होती है, ख़राब होती है, क्योंकि जितना ज़्यादा हमारे हेल्थ पे इम्पैक्ट करेगी वो हमारे लिए ख़राब ही है। और आप जानते हो कि जितने ये इनमें से जो गैसेज निकलती है, जैसे मीथेन गैस सी एच फोर कहते हैं हम, ये आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट गैस है। ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में जानते हो? जो ओजोन लेयर होती है ना, सारे के सारे परावैग्निक किरणों के थ्रू कुछ एयर आई, हमारे गैसेस वापस जा रहे होते हैं, लेकिन ये क्या करते हैं, उसको वापस रिफ्लेक्ट कर देते हैं, जिससे तापमान बढ़ रहा है। सिंपल सी बात इतना जानो बस कि, क्योंकि ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में डीपली मत जाओ, कि जो जिसके वजह से दिन पर दिन तापमान जो है वो बढ़ता जा रहा है, उसका रीज़न आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट है। और उसका सबसे बड़ा जो गैस है वो आपका मीथेन, ब्रोमीन, ये सब गैसेज होते हैं। क्लोरीन, क्लोरीन गैस तो सिंपल सी बात है, ओजोन लेयर के जो छेद का रीज़न बन रहा है ना, वो क्लोरीन गैस ही है। क्लोरीन गैस के कारण ही उसमें छेद जो है वो हो रहे हैं। अब डैम बनाओ, इस चीज़ों से करो, तो माइनिंग जो है हमारे लिए, माइनिंग डीके जो होती है उसके थ्रू जो गैसेज निकलते हैं और जो जलाशयों में पानी के थ्रू चला जाता है, इसकी वजह से जो है वो आपका क्या होता है, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ये सारी चीज़ें जो इम्पैक्ट करती है हमारे इन्वायरमेंट। तो ये हमारा फोर्थ पॉइंट यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, किस तरीके से माइनिंग जो होती है, खनन जो होता है वो हमारे लिए इम्पैक्टफुल होता है। फिफ्थ आता है यहाँ पे एक्सप्लेन करना आपको क्या, various anthropogenic anthropogenic causes of deforestation, मतलब वनोन्मूलन के विभिन्न मानव जातीय जनित कारणों की व्याख्या की। अब क्या करना है आपको, व्याख्या करना है, मतलब वनोन्मूलन मतलब पेड़ों को काट दो, डिफॉरेस्ट कर दो। अब डिफॉरेस्टेशन अगर करोगे, सिंपल सी बात मैं आपसे पूछूं कि ये पेड़ है लगा पड़ा है, पेड़ आपके लिए कैसे हेल्पफुल है? वो आपको ऑक्सीजन दे रहा है, वो आपको बोला जाए तो वो आपके ग्रीन हाउस इफेक्ट को कंप्लीट रूप में बचा रहा है। मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट जितनी भी गैसेज आ रही है उनकी गैसेस को वो क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है। एब्जॉर्ब मतलब सोख रहा है। आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसको ये क्या कर लेता है, सोख लेता है। अगर ये पेड़ को हमने काट दिया, उसके साथ क्या हुआ, ऑक्सीजन हमें मिलना बंद, ग्रीन हाउस इफेक्ट ये और ये दोनों को सोख रहा था, इन दोनों के बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। जब ये दोनों बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे तो हमारी लाइफ जो होगी, जीवन जो होगा वो अपने आप ही खत्म होता जाएगा। तो डिफॉरेस्टेशन करके हम अपने आप को ही ख़त्म कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या किया जाता है, अगर आप वृक्षों को काटोगे, वनोन्मूलन करोगे, तो उसकी वजह से आपकी लाइफ जो होगी वो धीरे धीरे ख़त्म होती जाएगी। तो इसके लिए हम डिफॉरेस्टेशन को नहीं करना चाहिए, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को लगाना चाहिए जिससे हमें फ़ायदा हो और इसकी वजह से हमें फ़ायदा होगा तो फ़ायदा होगा तो आपके जो होगा वो उससे फ़ायदा होना स्टार्ट होगा, आपकी हेल्थ पे भी फ़ायदा होगा। तो मोस्ट सिग्निफिकेंट रेट जो होते हैं forest their conversion to agriculture and plantation area meet to need the growing the human population. मतलब बढ़ती जनसंख्या के कारण क्या हो रही है, हम क्या कर रहे हैं, पेड़ों को बहुत ज़्यादा तेज़ी से कृषि करने के लिए, क्योंकि बढ़ती हुई जनसंख्या के खाने की नीड्स को तो पूरा करना पड़ेगा ना, भूखे तो छोड़ नहीं देंगे। तो कृषि के लिए हम क्या कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, पेड़ों को काट रहे हैं ताकि हमारा जो पौधा है वो कृषि कर सके हम। और कृषि होगा तो इसकी वजह से हमारा फ़ायदा होगा, और फ़ायदा होगा तो इसकी वजह से अब इंसानों के लिए ही हम कर रहे हैं, बट हमें ये नहीं पता कि वो इंसानों को ही इम्पैक्ट कर रहा है, इंसानों को ही ख़राब कर रहा है, ठीक है। तो मशीनरी आ रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन आ रहा है, तो एग्रीकल्चर एंड प्लांटेशन के अंदर ये पॉइंट आप ऐड कर सकते हो। अर्बनाइजेशन की बात करें, शहरीकरण की बात करें, तो अब जो है शहरीकरण बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब शहर को बसाया जा रहा है, रोडों को बनाया जा रहा है, वाणिज्य इंडस्ट्री को बनाया जा रहा है, सड़क बनाए जा रहे हैं ताकि आपका एक जगह से दूसरी जगह कनेक्टिविटी बन जाए। तो इससे क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन करने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। शहरीकरण में भी वनों को काटा जा रहा है। माइनिंग का प्रोसेस आप ऊपर जान के आए तो दोबारा बताने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि माइनिंग किस तरीके से work कर रहा है, है ना। ऊपर आप पढ़ के आए हो ना कि माइनिंग से क्या हो रहा है, आपका ज़्यादा से ज़्यादा माइनिंग कर रहे हो तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा गैसेज जो हो रही है वो प्रोड्यूस हो रही है, और गैसेज हमारी हेल्थ को भी ख़राब कर रही है। गैसेज जो कर रही है वो हेल्थ को भी ख़राब कर रही है, और मेटल जो हम निकाल रहे हैं वो मेटल की वजह से जो फॉरेस्ट है वो ख़त्म होते जा रहे हैं, और फॉरेस्ट ख़त्म हो रहे हैं तो जिसकी वजह से हमारा क्या हो रहा है, हेल्थ जो है उस पर इशू आते जा रहे हैं। तो वनों को बचाओ, पेड़ लगाओ, जीवन बचाओ, सिंपल सी बात, ठीक है। तो यहीं पे हमारा सेकंड क्वेश्चन जो होता है वो खत्म हो जाता है। आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, वरना हम चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन। वो है हमारा थर्ड क्वेश्चन कौन सा है, आइए देखते हैं। Discuss the various steps and measure that need to be taken the conserving water in agriculture area and metropolitan cities. मतलब कृषि क्षेत्र और महानगरों में जल संरक्षण के लिए उठाए जाने वाले विभिन्न कदमों और उपायों की चर्चा कीजिए। अब क्या करना है, आपको कृषि क्षेत्र में जाना है, वहां पे जल को कैसे संरक्षित कर सकते हो, क्योंकि आप जानते हो कृषि में सिंचाई कर रहे हो, इरिगेट कर रहे हो, तो वहाँ पानी का यूज ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे हो आप, लेकिन उस पानी को भी कैसे आप बचा सकते हो। और महानगरों मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की बात की जाए तो वहाँ पे पानी को कैसे बचा सकते हो। आप खाना खाने टाइम या बोला जाए तो कोई ब्रश करता है ना, टूटी को टैप को ऑन करके ब्रश कर रहा होता है, है ना। अब शावर से नहा रहे हो तो एक टंकी एक जना यूज़ कर रहा है उस पानी को नहाने में। भैया आप ठंड में के मौसम में अगर गीजर लगा के गर्म गर्म पानी से नहाओ तो इतना ज़्यादा पानी वेस्ट किया जाता है। उसी जगह आप क्या करो, उसके टब के अंदर पानी भर लो, उससे नहाना स्टार्ट करो। तो ये पानी का जो है कंजर्वेशन, कंजर्व करो, इसके ऊपर पूरा ये क्वेश्चन है, ठीक है, बात हो गई। नेक्स्ट एक और में क्वेश्चन दिया हुआ है, इसी के दूसरा पार्ट है, वो क्या है, explain the importance of the rain water harvesting in your campus and residential complex. मतलब आप क्या करना है, जो बारिश हुई उस बारिश के पानी को आप एकत्रित कर लो, उसका यूज़ कर लो कहीं पे। पानी का यूज़ तो कर ही सकते हो, बारिश का पानी मिनरल्स पानी के अंदर आता है, ऐसा तो है नहीं कि नहीं आता, है ना। तो क्या करना है, अपने परिसर के आवासीय प्रक्षेत्र में प्रक्षेत्र में ठीक है, सॉरी प्रक्षेत्र में वर्षा जल संचयन के महत्व को समझाना है। क्या वर्षा जल संचयन प्रणाली को मौजूदा इमारत में फिर से लगाना व्यवहारिक है और यदि ऐसा है तो क्या व्यवहारिक जटिलता हो सकती है। सिंपल सी बात है, पानी को अगर आपने संरक्षित कर लिया तो क्या उस पानी का आप यूज़ कर सकते हो, अगर यूज़ नहीं कर सकते हो तो उसमें क्या क्या चुनौतियाँ आ सकती है, क्या क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं, कॉम्प्लेक्सिटी, वो भी चीज़ें आपको इसके अंदर एक्सप्लेन करना है। आइए हम एक एक करके इंट्रोडक्शन की पहले बात करते हैं, देन आगे की ओर बढ़ेंगे हम पॉइंट के ऊपर। सबसे पहले हम एग्रीकल्चर की बात करने स्टार्ट करें तो आप जानते हो कि जो कृषि के अंदर की बात होती है ह्यूमन लाइफ के अंदर, तो आप जैसे जैसे कृषि को हमारा जो डेली लाइफ की बात की जाए, ठीक है, तो वाटर जो है, वाटर जो है वो हमारे लिए क्या बोला जाता है, एक प्रीसियस गिफ्ट है नेचर के अंदर, प्रकृति का एक अनमोल बोला जाए तो गिफ्ट है। क्यों? क्योंकि पानी के बगैर हम ना तो जीवित रह सकते हैं, पानी के बगैर हम कुछ भी नहीं कर सकते। एक बार बिना पानी के आप कुछ देर रह के देखो, आपको अपने आप से अपना सिस्टम के बारे में पता चल जाएगा कि पानी के बगैर आपका जो जीवन है वो अधूरा है। एक एक कंपोनेंट मानो वाटर को जो आपकी लाइफ को चलाने के लिए बना हुआ है, ठीक है। इसकी भूमिका आप जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी इकोसिस्टम के अंदर, पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर बनाए रखने के लिए। अब आप बात करो एग्रीकल्चर की या मेट्रोपॉलिटन सिटी महानगरों की बात करो, वहाँ संरक्षण के लिए आप क्या करते हो, जल संरक्षण के लिए जो विकास के लिए आपको पानी को संरक्षित करना पड़ेगा और पॉसिबिलिटीज़ बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि आगे चल के अभी जो हमारी भविष्य की डिमांड आ रही है वहाँ पे पानियों की जो पानी होगी उसकी डिमांड इतनी ज़्यादा कम हो जाने वाली है, क्योंकि जो हमारा स्टोर पानी था, आप जानते हो पहले हमारे जो अर्थ सरफेस से पानी निकलता था वो बोला जाए तो बस थोड़ा सा गड्ढा करो पानी अपने आप से निकल जाता। आज आप हंड्रेड फुट नीचे तक आपको जाना पड़ता है तब जाके वो पानी आपके पास आता है। समर सिवर ये सब की बात जो करते हैं हम, क्यों? क्योंकि हम इतना ज़्यादा पानी का यूज़ करते जा रहे करते जा रहे करते जा रहे हैं, जो पानी के जो सरफेस का जो है वो नीचे जाता जा रहा है, क्योंकि यूज़ करोगे तो वो तो पानी जाता ही जाएगा। इससे हमारा पानी जो है लिमिटेड होगी और लिमिटेड के कारण इन्हें संरक्षित करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आगे वाले सतत विकास योजना के अकॉर्डिंग कहा जाए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग, तो आप तो यूज़ कर लोगे, आपकी भविष्य में आने वाली पीढ़ी को ये इसकी जो नीड्स पड़ेगी वो बहुत कम होगी और उनको ये चीज़ मिल नहीं पाएगा। तो स्टेप कैसे कंजर्व कर सकते हो आप इसको, इसके लिए स्टेप बताए गए हैं कंजर्वेशन के। सबसे पहला है कि स्टेप में आप एक ऐसे सिस्टम का यूज़ करो सिंचाई के अंदर, इरिगेशन के अंदर, जिससे पानी बहुत कम यूज़ हो, ठीक है। एक होता है आपका डीप इरिगेशन, एक होता है स्प्रिंकलर, ठीक है। स्प्रिंकलर जो होता है वो बूंद बूंद पानी जो होते हैं छिड़कते हैं, जो ऐसे बूंद बूंद पानी जो होते हैं ना वो डायरेक्ट जो होता है रूट के अंदर, जड़ों के अंदर डायरेक्ट चला जाता है। डीप वाला क्या होता है, जाता है और जड़ों के अंदर एक एक बूंद गिरता रहता है और वो पानी अपने आप जाता रहता है। तो डीप इरिगेशन सिस्टम लगाओ या स्प्रिंकलर, दोनों ही सेम है, ठीक है। तो डीप सिंचाई जो पद्धति होती है इसमें बूंद बूंद पानी जो होता है वो जड़ों में, रूट्स में डायरेक्ट जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है पानी की जो होती है वो कंजर्व रहता है और पानी का बहुत कम यूज़ करके भी आप खेती को अच्छी तरीके से पनपा सकते हो और उसको बचा सकते हो। तो पानी का बहुत कम और लो कॉस्ट में भी अच्छे क्रॉप्स जो होते हैं वो आपके बन सकते हैं। बट हाँ, ये डीप इरिगेशन सिस्टम में आपको पैसा लगाना पड़ता है क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा ये कॉस्टली होता है एज़ कंपेयर टू जो आप ऐसे आप यूज़ करते हो।
सेकंड आता है खेत तालाब निर्माण की बात होती है। आपको क्या करना है, आपको फार्म पॉन्ड कंस्ट्रक्शन कर लेना है। आपके पास एक पॉन्ड बना लेना है, तालाब बना लेना है जिसमें पानी को संरक्षित कर लेना है। वर्षा जल हो, कोई सा भी जल हो, वो संरक्षित कर लो ताकि जिस टाइम पे आपको पानी की ज़रूरत पड़े, ठीक है, एग्रीकल्चर या कृषि के टाइम पे जब आपको पानी की ज़रूरत पड़े, उस तालाब छोटे से पॉन्ड से पानी को आप यूज़ कर लो तालाब से, और उसका यूज़ आप संरक्षित करके आप कृषि के रूप में यूज़ कर लो या किसी अदर जगह पे यूज़ कर लो, बट उस पॉन्ड का आप कंस्ट्रक्शन जरूर करवा लो। स्टेप फार्मिंग की बात करें, स्टेप फार्मिंग तो ये आप पहाड़ों वाले इलाकों में अगर जाओगे ना आप, तो वहाँ पे आप स्टेप फार्मिंग को देख पाओगे, क्योंकि क्या होता है यहाँ पे एक सरफेस जो होता है वो प्लेन सरफेस को बना दिया जाता है और उस पर पौधे जो होते हैं वो उगा दिए जाते हैं। अगर जैसे ही अगर इसमें वाटर आ जाए, ठीक है, ग्रो क्रो क्रॉप्स उगाए जाते हैं, जैसे इसमें पानी आए या फिर एयर आता है, तो जिसकी वजह से यहाँ का जो पोस्ट जो भी न्यूट्रिशन होता है या जो भी हमने उर्वरक या फर्टिलाइजेशन डाला है वो इसके बाद नीचे वाले पे आ जाता है, नीचे से तीसरे पे चला जाता है, तीसरे से चौथे पे चला जाता है। तो इससे क्या होता है कि जो हमारा जो भी न्यूट्रिशन हुआ या कोई भी चीज़ हुआ है उनका हमारा क्या होता है, ख़राब नहीं जाता, वो एक एक से दूसरे में क्या हो जाता है, पौधों में स्टेप में ट्रांसफ़र होता जाता है। तो इससे हम क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी का उस चीज़ का कंजप्शन हम अपने अकॉर्डिंग कर पाते हैं और इससे कंजर्व भी रह पाता है। तो कटिंग जो होती है, इसमें कटिंग करते हैं हम पहले क्रॉप्स को पहाड़ी जगहों में ऐसी है, और उसमें जो बारिश का पानी हो गया, मिट्टी हो गया, उसमें पोषक तत्व जो होते हैं वो एक पौधे से दूसरे पौधे में ट्रांसफ़र होते रहते हैं अपने स्टेप के अकॉर्डिंग। देन आपका आ जाता है नेक्स्ट पॉइंट कौन सा, स्टोरेज भंडार टैंक, ठीक है। अब यहाँ पे भंडार टैंक की, स्टोरेज टैंक की बात की जाए, भंडार टैंक की, तो इस टैंक को हम इसलिए बनाते हैं ताकि आपका जो पानी है वो पहले से हम स्टोर करके रख ले। जैसे हम वेल की बात करें, कुएं की बात करें, उसमें पानी को हमने इकट्ठा करके रख लिया, सपोज मानो इसमें पानी आपका इकट्ठा है। अब इस पानी का यूज़ आपको लगा कि जिस टाइम पे आपको क्रॉप का प्रोडक्शन करना है और क्रॉप के लिए, कृषि के लिए पानी नहीं है, तो उस पानी का आप लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से आप स्टोरेज टैंक के अकॉर्डिंग भी कर सकते हो। अब देखो ये सारे पॉइंटों को अंदर एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इजीली तरीके से लिख सकते हो अपने माइंड के अकॉर्डिंग भी। मैं बस आपको एक ओवरव्यू दे दे रहा हूँ इन पॉइंटों के, जो आपके लिए ईजी है। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या, कि आपका various steps and measures taken for the water conservation and metropolitan cities. महानगरों में जल संरक्षण के लिए उठाए गए विभिन्न कदमों और उपायों को बताइए। अब आपको जाना है महानगरों के अंदर और चेक करना है कैसे वहाँ संरक्षित कर रहे हैं पानी को। सबसे पहले डोमेस्टिक के अंदर जाओ, मतलब घरों के अंदर जाओ। अब घरों के अंदर क्या किया जाएगा, पानी के लिए, पानी को संरक्षित करने के लिए टैंक बना लो, है ना, टैंक बनाओ जिससे पानी को संरक्षित किया जा सकता है, पानी को उसके अंदर स्टोर करके रखा जा सकता है। आप नहाते टाइम पे पानी का शावर का ना यूज़ करके आप किसका यूज़ करने लग जाओ, बकेट का यूज़ करो। बकेट मतलब आप एक शावर का यूज़ ना करके बाल्टी का यूज़ करने लगा। बर्तन धोने टाइम पे आप नल का यूज़ ना करके आप एक टब का यूज़ कर लो, है ना, टब का यूज़ करो। और वाटर को कंजर्व करने के लिए आप क्या करो, कुछ जगह पे या संरक्षित करने के लिए जल का जहाँ पे ज़्यादा यूज़ हो रहा है उसको आप क्या कर लो, ईजीली तरीके से यूज़ करो ताकि आपका डोमेस्टिक एरिया में इसका भंडार कर सके। तो आप घरों में तो इस तरीके से कंजर्व कर सकते हो, बिजनेस के अंदर कैसे कर सकते हो, मतलब व्यवसायिक क्षेत्रों के अंदर कैसे पानी को आप कंजर्व कर सकते हो। उसका कंजर्वेशन का जो तरीका होता है वो सिंपल सा बस इतना सा होता है बिजनेस के अंदर कि अगर पानी का आपने यूज़ किया इंडस्ट्री के अंदर, अब वो पानी बच गया है तो उसका यूज़ कहीं और भी कर लो। ये नहीं कि उस पानी का आपने क्या किया, पानी आपके पास आया, उस पानी को आपने बहा दिया ऐसे कहीं और बाहर और उससे आपने वाटर का पॉल्यूशन कर दिया। ना ना ना, पानी आपके पास बचा हुआ है तो उसका यूज़ कहीं और करो, तीसरे को यूज़ करवाओ, अपने एम्प्लॉयज़ को या सभी को अवेयर करो। अवेयर मतलब जागरूक करो कि भैया देख लो, पानी को बचाओगे तभी जल ही जीवन है, बचाओ इसको, आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो आप ये पेड़ पौधों को लगाओ, पेड़ पौधों में पानी को डाल दो, बचा हुआ पानी जो है वो पेड़ पौधों में डाल दो, ज़रूरी कामों के लिए टैंक का पानी का यूज़ करना स्टार्ट कर दो। तो ये सारी चीज़ें क्या है आपकी, ये आप बिजनेस के अंदर कर सकते हो। पब्लिक सेक्टर के अंदर की बात की जाए तो पब्लिक सेक्टर में सबसे पहली तो बात है पानी सबसे ज़्यादा ख़राब किया जाता है पब्लिक सेक्टर में, ठीक है। तो सार्वजनिक क्षेत्रों में दुरुपयोग पानी करने वाले के ऊपर पेनल्टी लगा दो, भैया जुर्माना लगाएंगे, कुछ भी करो, ठीक है, आपको जुर्माना देना पड़ेगा, ठीक है, मान लिया हमने। वाटर को कंजर्वेशन देने के लिए आप इंक्रीज करो importance of water among the people, मतलब उनको जागरूक करो कि इसके क्या इंपॉर्टेंस है पानी का, अगर पानी नहीं होगा तो आपके जीवन से क्या चीज़ चली जाएगी, इसके बारे में उन्हें बताओ ताकि वो पानी का कम से कम यूज़ करे और संरक्षित करना स्टार्ट करे, उसे कंजर्व करना स्टार्ट कर दे, ठीक है। जिसको डराओगे तो उन्हें पता चल जाए कि हाँ इस ये मेरे लिए किस तरीके से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन्हें अभी तक इंपॉर्टेंस ही नहीं पता इस चीज़ की, तभी वो ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं और उसको उड़ाते रहते हैं। क्योंकि जो साक्षरता दर है वही चीज़ सबसे बड़ी चीज़ है, पढ़ाई लिखाई, है ना। अब यहाँ पे क्या है, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि प्रैक्टिकल कंप्लीशंस की बात करें। अब यहाँ चुनौतियों की बात आ गई है, व्यवहारिक जटिलता की बात आ गई है किस तरीके से। सबसे पहला अनऑर्गेनाइज अर्बनाइजेशन, मरता मतलब की बात की जाए अर्थव्यवस्थित नगरीकरण, मतलब अर्थव्यवस्था मतलब वहाँ पे आपके लिए कोई अर्थव्यवस्था ही नहीं है कि पानी को आप कंजर्व कर सको। तो आप पानी को कैसे कंजर्व करो, किस तरीके से संरक्षित करो, कोई टैंक ही नहीं है, हार्वेस्टिंग करने के लिए कोई टेक्निक ही नहीं है उसके अंदर, तब क्या करोगे। तो अनऑर्गेनाइज जो अर्बनाइजेशन है उसको जल्द से जल्द ख़त्म करना चाहिए ताकि उस चीज़ों से हम जटिलता से बच सकें। ये जटिलता हमारी सबसे पहली जटिलता है, ठीक है। अब सेकंड, हमारी बढ़ती जनसंख्या की डिमांड को पूरा करने के लिए जो पानी है वो बढ़ती जनसंख्या पानी का दबा के दोहन कर रही है, तो इंक्रीज कर रही है, तो इसकी वजह से जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग कितना भी कर लो, कितना भी पानी को बचा लो, ज़्यादा से ज़्यादा पानी जो है वो ख़राब किया जा रहा है, पानी का यूज़ नहीं किया जा रहा। और रेन वाटर हार्वेस्टिंग भी वो नहीं करते क्योंकि वो प्रॉपरली यूज़ ही नहीं करते उसका। शहरों में बढ़ती जनसंख्या के कारण जल की मांग वृद्धि हो रही है, जिससे जल संचयन के लिए अधिक दबाव पड़ रहा है। अब पानी का यूज़ ज़्यादा हो रहा है और हार्वेस्टिंग कम हो रही है, तो दबाव तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। जल का सही से उपयोग ना कर पाने और व्यवहारिक रूप से कामगार नहीं हो पा रहा है।
आप जल का संरक्षण नहीं कर पा रहे हो तो जो सभी को पानी की जो ज़रूरत है वो भी उनकी पूरी भी नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से उनकी जो डिमांड है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, ठीक है। लैक ऑफ लोकल पॉन्ड्स, मतलब स्थानीय तालाबों की कमी है, मतलब आपके पास जो स्थानीय है वहाँ पे तालाब होने चाहिए, क्योंकि जो पॉन्ड्स होते हैं, शहरी स्थानीय तालाब जो होते हैं वो पानी के संरक्षण करने का एक बहुत बड़ा जरिया होता है, वो भी होना चाहिए। अगर नहीं है तो उसको बनवाना चाहिए, लेकिन अभी जो है ये नहीं अवेलेबल है, जिसकी वजह से जो है हमारी संचय में मतलब पानी की हार्वेस्टिंग करने में हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, ये आ गया। देन आता है lack of awareness about the water harvesting, मतलब जल संचयन के प्रति जागरूकता की कमी, अवेयरनेस नहीं है सब में, उन्हें पता ही नहीं है कि हमें करना क्या है, पानी को कैसे हार्वेस्ट कर सकते हैं, जागरूकता कैसे फैला सकते हैं, वो उन्हें पता ही नहीं है। इसके बारे में हमें उन्हें क्या करना चाहिए, बताना चाहिए। इन द लास्ट में इस प्रकार हम कह सकते हैं कंक्लूजन, कंक्लूजन क्या कह सकते हो आप इस प्रकार कि जो हमारे लिए पानी है वो एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है, अगर पानी नहीं तो हम नहीं, है ना। इसके लिए हमें पानी के लिए, पानी को हमें बचा के रखना चाहिए, और पानी अगर हमारे लिए बच जाएगा तो हम उसका कृषि में यूज़ कर सकते हैं, महानगरों में हमारी नीड्स को पूरा करने के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं, जिससे हमारी ज़मीन जो होगी, हमारी जो भूमि होगी वो भी उपजाऊ बनी रहेगी और हम अच्छे तरीके से खेती कर पाएंगे और अपने जो जीवन है उसका यापन, मतलब अपने जीवन को बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करवा पाएंगे। तो इस तरीके से हमारा क्या है, ये चीज़ हमारा यहीं पे ख़त्म हो जाता है थर्ड क्वेश्चन। आई होप आपको अच्छे तरीके से समझ आया हो। एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर थम्स अप कर दो अगर आपको समझ आया तो। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्थ आया, ख़त्म करे बिना नहीं जाने वाले, टेंशन ना लो, आपका पूरा सिलेबस ख़त्म करके ही जाऊँगा मैं। अब आता है यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन एक बार पढ़ो आप, क्या है कि critically examine the various reason due to which rivers in India continue to the remain highly polluted despite various government initiative and legislation. मतलब क्या बोला इसने कि विभिन्न सरकारी पहलुओं और विद्वानों के बावजूद, मतलब लॉ भी बना दिए। यस, न्यू नोट्स है अंकित, डाउनलोड कर लेना इसे, ठीक है। विभिन्न सरकारी पहलुओं और विधानों के बावजूद भी भारत की नदियां अत्यधिक प्रदूषित है। मतलब लॉ भी बने पड़े हैं, सब कुछ है, लेकिन फिर भी क्या है उसमें प्रदूषण इतना ज़्यादा है, क्यों? इसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, मतलब आलोचना कीजिए कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि बढ़ती जो जनसंख्या है, हम जानते हैं कि हमारी जो जो हम नदियां हैं उनको हम भगवान मानते हैं, नदियों के पानी को हम क्या करते हैं, वर्कशिप करते हैं, वो उन्हें माँ मानते हैं और उनकी पूजा किया करते हैं। प्राचीन भारत की ही इम्पोर्टेंस की बात की जाए तो प्राचीन समय से ही भारतीय जीवन में सामाजिक और धार्मिक सांस्कृतिक पारंपरिकता, ठीक है, पारंपरिक संबंध को बनाए रखने के लिए हाँ ये महत्वपूर्ण है, क्योंकि संस्कृति हमारी कल्चरल जो इंटरेक्शन है ना, वो हमारी पानियों के जो जल है, गंगा का जल हो गया, यमुना का जल हो गया, इनको हम शुद्ध, हमारे लिए सबसे शुद्ध पानी माना जाता है किसी भी काम को करने के लिए।
तो इसी को अगर हम गंदा करते जाए करते जाए करते जाए तो एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि लोग जो होंगे इसको पूरा कचरे से भर देंगे। तो इसके लिए हमें लॉज बनाने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए क्या किया है, कंट्रीब्यूट किया गया है, ठीक है, योगदान दिया गया है कि इसकी सफाई के लिए। और आप जानते हो कि अभी मोदी जी ने भी चलाया हुआ है बहुत सारे, इसके लिए हमने इनिशिएटिव चलाए हैं ताकि पानी के जो है उसको कम से कम पॉल्यूटेड किया जाए, इंक्रीज़ किया जा रहा है क्योंकि जो हमारी जनसंख्या वो दिन पर दिन इंक्रीज़ होती जा रही है। तो जनसंख्या को, जनसंख्या इंक्रीज़ हो रही है तो वो कूड़ा भी कचरा भी तो इंक्रीज़ करेंगे ना, वो कचरा कहाँ जाएगा? उस कचरे को डिकम्पोज करने के लिए जगह होनी चाहिए, लेकिन नहीं है तो वो जल में ही बहा देते हैं और उसके कारण हमें ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए इस पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए और मिसयूज़ करने ना हो इसके लिए गवर्नमेंट ने लॉज बनाए हैं। उन लॉज के बारे में हम पढ़ते हैं और उनका क्रिटिकली क्या करते हैं, आलोचना करते हैं कि क्या आलोचना है, किस कारण से ऐसा प्रदूषण बढ़ रहा है, कौन कौन है कौन है ये व्यक्ति, कहाँ से आते हैं ऐसे ऐसे लोग जो इस पानी में इतना कचरा बढ़ा रहे हैं, ठीक है। ड्यू टू पॉइंट आया आपका नेक्स्ट, ठीक है, पॉइंट पे चलते हैं अब हम। ये हमने इंट्रोडक्शन देखा है, परिचय। अब परिचय के बाद हम पॉइंट देखते हैं रिवर्स के ऊपर कि किस तरीके से हमारा ये आ रहा है। Due to excessive pollution of a Indian river, मतलब भारतीय नदियों के अत्यधिक प्रदूषण होने का कारण क्या है। सबसे पहला discharge of a industrial waste into river, मतलब औद्योगिक अपशिष्टों का नदियों में विसर्जन। इस पॉइंट को एक्सप्लेन मुझे करने की जरूरत नहीं है। जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन भारत में जो कंपनियां हैं वो बढ़ती जाएगी, उतनी ज़्यादा उसमें से अपशिष्ट पदार्थ मतलब वेस्ट मटेरियल जो होंगे वो निकाले जाएंगे। और वेस्ट मटेरियल कहाँ पे, वो डिकम्पोज तो ही ना होता है, वो डिस्चार्ज कर दिए जाते हैं पानियों के अंदर, मतलब जो नाले नदी नाले उसमें बहा दिए जाते हैं, और वो बहा के आप वापस कहाँ पहुँच जाता है, रिवर्स के अंदर पहुँच जाता है, है ना। वॉइस नहीं आ रही क्या किसी को भी मेरी? आ तो रही है, आ रही है, ठीक है, हाँ जी। तो इससे क्या होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन जो होगा, नदियों में विसर्जन हो रहा है, जिसकी वजह से क्या होगा आपका जो कारण से नदियाँ जो है वो प्रदूषित हो रही है। उसके प्रदूषण को हमें बचाए रखने के लिए हमें ये जो है इनिशिएटिव चलाना पड़ेगा ताकि पानी के अंदर इनको हम कम कर सकें। और बहुत जने जानते ही है कि कितना ज़्यादा कचरा, सबसे ज़्यादा कचरा आपका इंडस्ट्री से ही निकलता है। Disposal of a sewage into river, मल मूत्र का क्या नदियों में निस्तारण, क्या बोला गया। अब जो भी गंदगी मटेरियल जो आपके घर डोमेस्टिक यूज़ से आपके निकल रहे हैं वो कहाँ जाता है, वो जैसे हमारा क्या वो हो गया सीवेज हो गया, उसमें जाता है। और सीवेज को कहाँ से कनेक्ट किया गया है, रिवर से ही कनेक्ट किया है। तो जितना भी कचरा जा रहा है वो उसके अंदर ही चला जा रहा है, उसको साफ तो किया नहीं जा रहा। और आप एग्जाम्पल के लिए जानते हो नजफगढ़ और शाहदरा जो ड्रेन्स है दिल्ली के अंदर, उसका जो ओरिजिनेट होता है वो यमुना रिवर के अंदर ही जाके गिरता है। तो ये गंदगी जो हो रही है यमुना रिवर के गंदे होने का रीज़न क्या है, यही है, ठीक है। अब आप जानते हो थर्ड पॉइंट आया आपका religious and ritual and super ठीक है। अब अब यहाँ पे क्या है, सुपर सिचुएशंस की बात आती है। सिंपल सी बात है कि अंधविश्वास वर्ड हम यहाँ पे यूज़ कर लें या धार्मिक अनुष्ठानों की बात कर लें तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, पानियों का ही यूज़ करते हैं। अब क्या हुआ कि हमने क्या किया, रीज़न पॉल्यूशन के लिए इंडियन रिवर्स जो होती है उसमें रिलीजियस मटेरियल, जैसे हमारा कोई पूजा हुआ कुछ भी, हम क्या जानते हैं कि हमारे लिए शुद्ध है कि हम इस जो मटेरियल है इसको हम गंगा में अगर विसर्जित कर देते हैं तो वहाँ पे हमारा ये शुद्ध जो चीज़ है वो जो है पूरे अच्छे तरीके से work करेगा। तो इस तरीके से या फेस्टिवल के अंदर हम क्या करते हैं, भारतीय नदियों में प्रदूषण होने का वजह धार्मिक स्थलों के पास नदियों और धार्मिक सामग्रियों तथा धार्मिक उत्सवों के दौरान मूर्तियों का विसर्जन किया जाता है। तो ये सभी चीज़ें वो वहाँ पे मिल जाते हैं, सब कुछ हो जाता है, लेकिन फिर भी हमारे लिए एक पॉइंट ये बन जाता है जिससे क्या होता है कि वो आपका पॉइंट जो है वो एक थोड़ा सा कुछ पार्ट है इसके अंदर जो उसमें आपके बहाए जाते हैं, जो कि हमारे लिए क्या है, क्योंकि पॉलीथीन हम बहा देते हैं उसके अंदर, और पॉलीथीन क्या है वो डिकम्पोज थोड़ी ना होना, वो तो उसका रीज़न क्या बनेगा, वो उसके पॉल्यूटेंट का ही रीज़न बनेगा। बोलते हैं हम इसके अंदर ये चीज़ आ रहा है, है ना, तो बस ये ठीक, तो ये आ गया। देन आपका नेक्स्ट पॉइंट जो आता है वो आता है दाह संस्कार और शव विसर्जन। बहुत जने होते हैं, अब जैसे ही किसी की डेथ हो गई है तो उसके डेथ के बाद का जो हमारा पार्ट होता है उसको हम जाके विसर्जित करते हैं। वो भी कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जो डिकम्पोज कभी नहीं हो सकते, तो वो क्या होगा, वो भी प्रदूषण का कारण बन जाएगा। ये सभी पॉइंट है आपके इसके अंदर हम लेते हैं, पॉइंट आपको समझ आ गया होगा। देन आपका आ जाता है इनिशिएटिव चलाई गई है, क्या क्या इनिशिएटिव चलाए गए हैं पानी को शुद्ध रखने के लिए या साफ रखने के लिए, इसके अंदर जल के अंदर देखो अधिनियम बनाए गए हैं, और इस अधिनियम के बारे में आप पहले भी जानते होंगे। अमेंडमेंट जो है वाटर एक्ट 1974 1988, मतलब 1974 में बनाया गया, 1988 में इसमें चेंजेस किए गए हैं। इसमें इस लॉ के अकॉर्डिंग क्या है, इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या है कि वाटर जो पॉल्यूशन है उसको कंट्रोल करो, प्रिवेंशन करो, रोकथाम करो, क्योंकि इसके अंदर जो पानी के अंदर सबसे ज़्यादा जो जो बैक्टीरिया या फिर कह सकते हो कि जितने ज़्यादा हम पॉल्यूटेंट फेंक रहे हैं, जिसकी वजह से दिन पर दिन पॉल्यूशन जो बढ़ता जा रहा है, उसकी उच्च गुणवत्ता को कम करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इस एक्ट को बनाया गया जिसमें जुर्माना का भी रखा गया कि अगर कोई फेंकता हुआ दिख जाता है तो उसको जुर्माना दिया जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक्ट बनाया। फिर 1988 में इसको हमने क्या कर दिया, पूरे प्रिवेंशन एक्ट को एक बना दिया गया कि भैया देख लो, अगर फेंकते हो तो तुम्हें जुर्माना देना पड़ेगा। इस सिंपल सा एक्ट के बारे में आपको बस बताना है, इसको पूरा डीपली नहीं ले जाना कि इसके एक्ट के क्या क्या कहा जाता है, किस तरीके से, ये सभी चीज़ें नहीं बतानी। फिर अमेंडमेंट जो है वाटर चेज एक्ट जो है 1977 से 2023, इसके अंदर जो है एक्ट में अमेंडमेंट की गई और इसके अंदर क्या कहा गया कि इसका उद्देश्य कुछ उद्योगों को चलाने वाले व्यक्ति और स्थानीय अधिकारियों द्वारा खपत किए गए जल पर उपकर लगाने एवं संग्रह करने का प्रावधान कर दिया गया कि भैया तुम इकट्ठा करके रखो, ठीक है।
बस इकट्ठा कर लो। अब दिक्कत आपको आती है तो उस पानी का क्या कर लो, उपकर, अगर पानी अगर बहाते हो अगर आप दिख जाओ मुझे इसके अंदर कहाँ एक्ट के अकॉर्डिंग आप अगर पानी बहा रहे हो, जो इंडस्ट्री से निकल रहा वेस्ट मटेरियल है वो दे रहे हो, तो इसकी वजह से आपके ऊपर कर लगा दिया जाएगा। कर मतलब आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी, ठीक है, ये सब चीज़ें। फिर गंगा एक्शन प्लान वो ऊपर आप पढ़ के आए, दोबारा एक्सप्लेन करने की मुझे ज़रूरत नहीं है कि गंगा एक्शन प्लान क्या है, बस इतना सा बता देता हूँ मैं कि जो हमारे मोदी जी हैं उन्होंने जो इनिशिएटिव चलाया है उस इनिशिएटिव के अकॉर्डिंग आपका कौन सा इनिशिएटिव चलाया है, नमामि गंगे 2015 में। इसके अकॉर्डिंग क्या है कि गंगा रिवर का जो है उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ करना है और इसमें 20,000 करोड़ रुपीस का क्या किया गया, मंजूरी दी गई है, ठीक है, ठीक। और यहाँ पे क्या है, सूक्ष्म बांधों का निर्माण किया जा रहा है, मतलब इसके अंदर क्या क्या किस चीज़ से इसे ठीक किया जा रहा है कार्यक्रम का, सूक्ष्म निर्माण का, क्योंकि वो सब चीज़ तो मैं बता चुका हूँ यहाँ पे, ठीक है। आपका यहाँ पे प्लॉटिंग आबादी के लिए योजना बनाई जा रही है, नदी किनारे उद्योगों की जनसंख्या में कमी की जा रही है, ठीक है, बैराजों में पानी की सीमित भंडार की जा रही है और जैविक खेती का विकास किया जा रहा है। ये सभी चीज़ों का आपको इनिशिएटिव गंगे नमामि गंगे मतलब गंगा एक्शन प्लान के अंदर किया गया है। एक्सप्लेन पहले कर चुके हम, तो इसलिए यहाँ पे मैं दोबारा से करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। अब यहाँ पे आलोचनात्मक मूल्यांकन बोला गया है, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला था आलोचना करो इसकी, ये तो आपने ये सब चीज़ बता दिया, ठीक है, यस इसी में से आएगा। आलोचनात्मक क्या है कि जैसे देखो क्या है कि हमारे अंदर जो भारत में है, भारत की बात की जाए तो रिवर्स की इंपॉर्टेंस आप जानते ही हो कि भारत के अंदर रिवर्स की क्या इंपॉर्टेंस है, महत्वपूर्ण क्या है। बट इसमें प्रदूषण जो है आज एक दौर जो है जन बढ़ती जनसंख्या वो बहुत ज़्यादा बढ़ाती जा रही है, जिसकी वजह से अपशिष्ट पदार्थ की बात की जाए, वेस्ट मटेरियल की बात की जाए, वो रिलीजियस चीज़ की बात की जाए, वो सभी चीज़ें इसमें जो है वो भेजी जा रही है या फिर क्या किया जा रहा है, डिस्चार्ज किया जा रहा है, ठीक है। लेवल ऑफ पॉल्यूशन जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है और ये इंक्रीज़ होता जाएगा तो हमारे परियोजनों पे जो हमारे हेल्थ है उस पर इम्पैक्ट पड़ना स्टार्ट होगा कि जो पानी है वही हमारे लिए जल ही जीवन है, जानते हैं ना, वो हमारे लिए अस्तित्व पे संकट देगा और उस संकट की वजह से हमारा जो जीवन है वो आप एक तरीके से बोला जाए तो चल नहीं पाएगा और पानी को कंजर्व करके हमें रखना पड़ेगा, अदरवाइज़ हमारा जो हम जो है अपने आप से वीक होने स्टार्ट हो जाएंगे। अंत में हम कह सकते हैं कि जो भारतीय नदियां हैं उनका स्वरूप जो है सही से बनाए रखने के लिए हमें सरकारी पहलों या फिर कह सकते हो कि कुछ एक्ट जो है उन्हें बनाने चाहिए, निर्माण करने चाहिए, ताकि जो मानव जो है मानव उनकी नीड्स कभी ख़त्म नहीं होने वाली, उनकी नीड्स तो चलती ही रहेगी, लेकिन इंडियन रिवर्स को साफ रखने के लिए हमें कुछ ऐसे लॉज बना दो ताकि मानव जो मानवीय गतिविधियां हैं वो उसमें हस्तक्षेप ना कर पाए, मतलब उसके अंदर जाके अपना जो योगदान है वो ना दे पाए। भैया जहाँ योगदान देना वहाँ दो ना, जहाँ नहीं देना वहाँ जाके क्यों दे रहे हो योगदान, ठीक है, तो वहाँ योगदान ना दे पाए और प्रदूषण को लिमिटेड कर दिया जाए ताकि वो हमारे लिए हेल्पफुल रहे। इस तरह इस तरीके से हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। और चलते हैं अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ क्वेश्चन पे।
आपको अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे ये चारों क्वेश्चन, आई होप। तो एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना। ओके थैंक यू। ठीक है, तो फोर्थ को फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, रानी एक बार उसे वीडियो क्वालिटी को चेंज कर लो। क्या बोला फिफ्थ क्वेश्चन है, sustainable manufacturing can be defined as the creation of a manufactured product through the economical sound process that the minimize the negative environment impact while conserving energy and natural resources. Sustainable manufacturing को आर्थिक रूप से सुदृढ़ प्रक्रिया के माध्यम से विनिर्मित उत्पादों के निर्माण के रूप में परिभाषित किया जाता है। मतलब कुछ भी बनाओ तो ऐसा बनाओ कि आगे जो आने वाले भविष्य में जो लोग हैं वो भी उसका यूज़ कर सके। ऐसा मत बनाओ कि अभी बना दिया, जैसे क्या हुआ डीजल से चलने वाली गाड़ियाँ बना दी गई, वो पहले बनाई गई थी। आज जानते हो कि डीजल जो है इतना ज़्यादा पॉल्यूशन करता है कि वो हमारे लिए इम्पैक्टफुल है, तो आज जाके उस गाड़ियों को बंद किया जा रहा है। वो पहले सही से बनाई गई होती तो आज जाके उसको बंद नहीं करना पड़ता ना। तो उसको बनाया गया क्यों? वो ज़्यादातर हमें आगे सतत विकास को देख के, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को देख के नहीं बनाया गया, तो आज हमारे लिए वो इम्पैक्टफुल हो गया। वही चीज़ है कि जब भी बनाओ तो वो हमारे लिए, सभी के लिए हेल्पफुल रहे, ऐसा रहना चाहिए। फिर इसके बाद बोला है कीपिंग दिस इज माइंड, ये इसको अपने माइंड में रखो और बताओ sustainability framework for the automotive industry that the manufacture the two wheeler by the suggesting at least two sustainable measure for each parameter given in the table. इसने बोला है क्या कि ध्यान में रखो, जो नीचे तालिका आपको दी गई है, जो नीचे आपको टेबल दिया गया है, इस टेबल के अंदर जो टेबल दिया गया है इसमें प्रत्येक पैरामीटर पे, इन सभी पे एक एक सभी पैरामीटर पे कम से कम दो स्थायी उपायों का सुझाव देना है। मतलब दो दो पॉइंट आपको बताने हैं, जिससे कि अगर ये दो पहिया वाहन कोई मैन्युफैक्चर कर रहा है, कोई कंपनी कोई कंपनी दो दो पहिया वाहनों को अगर मैन्युफैक्चर कर रहा है, तो वो इन चारों के लिए क्या इनिशिएटिव उस गाड़ी के अंदर रखेगा ताकि वो कम से कम जो है इन सभी चीज़ों का खपत करना स्टार्ट करे। सिंपल सी बात समझ आया क्वेश्चन? अगर क्वेश्चन समझ आ गया तो सपोज को आप आंसर को समझ गए होगे क्या लिखने वाला हूँ मैं। अगर क्वेश्चन नहीं समझ आया तब जाके आपको प्रॉब्लम आएगी। क्वेश्चन अगर समझ आ गया तो आइए चलिए हम आंसर के ऊपर जाते हैं, और आपको समझ आ गया है तो इंट्रोडक्शन में देखते हैं कि मैन्युफैक्चर क्या होता है। सतत विनिर्माण का मतलब क्या होता है कि जो भी आप बनाओ, जो भी जैसा भी बनाओ, वो आने वाली पीढ़ी को भी मिलना चाहिए, वो पर्यावरण अनुकूलन होना चाहिए, मतलब आपको इको फ्रेंडली होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग जो भी है, ठीक है, ये चीज़। अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है, मैन्युफैक्चरिंग जो है, सतत विकास निर्माण में शामिल जो है वो क्या है? सबसे पहले अवॉइड करना है हार्मिंग द लोकल एनवायरनमेंट, मतलब स्थानीय पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने से बचाना है कि हमारा जो पर्यावरण है वो नुकसान नहीं होना चाहिए। पॉल्यूशन को रिड्यूस करना है और जो भी गैसेज निकल रही है उनको क्या करना है, आपको उत्सर्जन को कम करना है, प्रदूषण और उत्सर्जन को कम करना है।
जो भी कच्चे माल जो वेस्ट मटेरियल है उसका अदर रिसोर्सेज का यूज़ करना है, उसकी बर्बादी नहीं करनी है, कच्चे माल संसाधनों की बर्बादी में कटौती करनी है। रिड्यूस करना है कंजप्शन ऑफ एनर्जी, एनर्जी का जो एनर्जी जो यूज़ कर रहे हो आप उसका आप कम से कम यूज़ करो ताकि आप जो गैसेज निकल रही है वो हमारे लिए हेल्पफुल रहे, ना कि हमारे लिए इम्पैक्टफुल रहे। इंक्रीज़ करना है सेफ्टी work, मतलब उसके अंदर सेफ्टी जो है, गाड़ी जो है उसके अंदर सेफ्टी दो ताकि सबको अच्छा भी लगे और चलाने में मज़ा आए, ठीक है। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कुछ पॉइंट थे। अब यहाँ पे क्या है, चारों पॉइंट जो दिए उनके दो दो पॉइंट हमें लिखने हैं। आइए देखते हैं दो दो पॉइंट हम क्या लिखते हैं। सबसे पहले गाड़ी में अगर वाटर कंजप्शन हो रहा है तो उसके लिए हम क्या इनिशिएटिव चला सकते हैं। गाड़ी वाला क्या बोलेगा कि पानी कम यूज़ हो, इसके लिए क्या करेगा वो? तो सिंपल सी बात है कि वाटर कंजर्वेशन के लिए वो क्या कर सकता है पानी के अंदर, तो use water related system technology in vehicle, वाहनों में जल संबंधित तंत्र और प्रौद्योगिकी का उपयोग करें। ऐसे जल संबंधित प्रौद्योगिकी का यूज़ करो जिससे कि पानी जो है वो कम से कम यूज़ हो, मतलब बैटरी टेक्नोलॉजी यूज़ करो जिसमें बैटरी में पानी कम यूज़ हो, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, ऑटोमेटिक उद्योग में जल संबंधित तंत्र प्रौद्योगिकी में नवाचार करने के लिए प्रेरित करता है। मतलब जो हमारे न्यू न्यू सिस्टम आ रहे हैं टेक्नोलॉजी के अंदर, उनका हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें, जिससे हमारा क्या होगा, जो वाटर कंजप्शन है वो अपने आप से कम होना स्टार्ट हो जाएगा। इंजन डिजाइन अच्छे तरीके से हो, है ना, उसकी जो इफिशियंसी है वो ज़्यादा रहे, इफिशियंसी ज़्यादा रहेगी तो इंजन की डिज़ाइन हो गई, इंजन का आपका मैनेजमेंट हो गया, सिस्टम हो गया, उसकी इफिशियंसी हो गई, ये मतलब इफिशियंसी, ये सभी चीज़ें ठीक रहेगी तो पानी अपने आप से कम यूज़ होने लग जाएगा, ठीक है। सेकंड, उपयोग में आत्मसमर्पित जल उपकरण, मतलब ऐसे आपको उपकरण या कह सकते हो कि ऐसे आपको इक्विपमेंट का यूज़ करना चाहिए, जो उपकरण जो है उपयोग करना चाहिए जो आपके जल जो स्पर्श तकनीकी है, जल को संग्रह और या पुनर्चक्रण करे। सिंपल सी बात है कि आप वैसे सिस्टम का यूज़ करो जहां पानी का यूज़ हो, फिर वो पानी दोबारा से आपके पास आ जाए, उसी पानी का दोबारा यूज़ कर रहे हो तो उस सिस्टम के अंदर वो पानी ख़त्म कभी नहीं होगा, क्योंकि पानी सूखता तो है ना यार, वो वेपराइज भी थोड़ी ना होता है या बाष्पीकृत थोड़ी ना होता है, वो पानी उसी सिस्टम के अंदर चल रहा है। तो ऐसा एक सिस्टम हमारे गाड़ी के अंदर बनना चाहिए, ठीक है। सेकेंड स्टेप क्या एडॉप्ट करोगे, sustainable measurement of water conservation का, जल संरक्षण के लिए स्थिर उपायों का अपनाई जाए। Promotion of hybrid electrical vehicles, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको हाइब्रिड और इलेक्ट्रिकल वाहनों को प्रोत्साहन करो। हाइब्रिड मतलब जानते हो, एक ऐसा इलेक्ट एनर्जी या कह सकते हो इंजन जिसके अंदर एक से दो, या सोलर बोल दो plus wind, solar plus wind, ये दोनों एनर्जी एक साथ काम कर रही हो तो उसे हाइब्रिड इंजन के नाम से जाना जाने लगता है। तो प्रमोशन करना हाइब्रिड और इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को प्रमोट करो, जिससे क्या हो जाए आपका कंजर्वेशन बना रहे और डेवलपमेंट जो है वो अपने आप से होते रहे, जिससे पानी की जो कमी है वो अपने आप से कम हो जाए, ठीक है। Development of water conservation policy, मतलब विकसित जल संरक्षण नीतियों को देखते हुए आपको गाड़ी जो भी दो पहिया वाहन जो बनाई जा रही है, ठीक है।
ठीक, तो ये क्या है, यहाँ पे जल स्थायी नीतियों में प्रक्रियाओं को बनाए रखना चाहिए, जिससे नीतियाँ पूरे वाहन निर्माण प्रक्रिया में पानी की सुरक्षा, पूर्ण चक्रण और पूर्ण उपयोग के रूप में काम करे। तो पानी का आपको समझ आ गया किस तरीके से यूज़ करना चाहिए, ठीक है, पानी हो गया। जो जो चीज़ चलाई जाएगी, इनिशिएटिव चलाई जाएगी, वो चीज़ की बात हम करेंगे। अब एनर्जी कंजप्शन की बात आती है, ऊर्जा की खपत की बात आती है। अब हम ऊर्जा की खपत कैसे बचा सकते हैं? सबसे पहली बात होती है कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज़ करो, है ना, और इलेक्ट्रिकल एनर्जी आपके इंजन ऐसा यूज़ करना स्टार्ट कर दो कि जिसमें solar energy, electrical power energy use हो, हाइब्रिड टेक्नोलॉजी यूज़ होना स्टार्ट हो जाए। तो ये पॉइंट अंदर एक्सप्लेन करने की मुझे जरूरत नहीं है। सोलर एनर्जी या सोलर पैनल जो होता है, इलेक्ट्रिक पावर पैनल जो होता है, उसमें क्या होता है, जो भी एनर्जी आपने प्रोड्यूस की है, जो भी एनर्जी आपने बनी है, सेव व्हीकल जो बनी है, एनर्जी जो व्हीकल्स बनी है, वो आपके लिए क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। और उस एनर्जी का यूज़ हम जनरेट करने हैं इलेक्ट्रिक पावर प्लांट के लिए, उसमें भी हम इसका यूज़ कर पाते हैं। हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के अंदर मैंने बताया, जब एक से ज़्यादा एनर्जी सोलर प्लस विंड मिल जाए तो ऐसे इंजन जो बन जाते हैं, तो वहाँ पे एनर्जी जो होती है वो कम से कम कंजप कंजप्शन होती है और ज़्यादा हमें आउटपुट मिलता है हाइब्रिड में के अंदर, ठीक है। देन नेक्स्ट पे आते हैं हम, आपका कौन सा है आपका यहाँ पे नेक्स्ट आपका आ गया मास्टरिंग चेंज एंड इनोवेशन। आपको एक नए नए फील्ड में जाना चाहिए, इनोवेशन की करनी चाहिए, ताकि जो है लाइट वेट मटेरियल जो है उसका यूज़ करो। अब जानते हो कि इंजन जो है इनोवेशन किया जा रहा है। पहले इंजन कितनी बड़ी होती थी, आपने कोई मिल गया मूवी देखी होगी, सब ने देखी होगी, वहाँ पे कंप्यूटर कितना बड़ा था, बहुत ज़्यादा बड़ा था। माँ मैं आ रहा हूँ माँ, यहाँ मेरी शक्तियों का गलत फ़ायदा उठाया जा रहा है, है ना। तो ऐसा हुआ था ना, तो वहाँ पे क्या किया गया था, उसके बाद आज कंप्यूटर इतना छोटा कर दिया गया कि जहाँ हम बैठ रखे हैं वहाँ पे हम कंप्यूटर लैपटॉप बना दिया है, कहीं भी उठा के लेके चले जाओ। तो लाइट वेट मटेरियल यूज़ किया जा रहा है, तो उसी की जगह इन्वेंशन करो कि मटेरियल जो है वो लाइट वेट मटेरियल का यूज़ कर पाओ, ताकि हम जो है उसका इनिशिएटिव चला सके। तो लाइट मोड लाइट वेट जो है मटेरियल का उपयोग करके हम क्या कर सकते हैं, जो इंजन है उसकी क्वालिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं, और इंक्रीज़ होने की वजह से हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा खपत है, ऊर्जा का खपत, वो कम हो जाएगा। बैटरी टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए, ना कि हमें, और बैटरी वाली आप जानते हो गाड़ियाँ जो है वो स्टार्ट हो गई है चलनी, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा बैटरी वाले जो सिस्टम है उनका यूज़ करें। कार्बन इमिशन को कैसे कम कर सकते हो, उत्सर्जन का। हाइब्रिड जो सिस्टम है उसका तो यूज़ करोगे ही करोगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, उसमें कार्बन का उत्सर्जन बहुत कम हो जाएगा, वहाँ कार्बन का उत्सर्जन ही नहीं होगा, प्रोत्साहित करने से रोक दोगे। और इंजन जो होगा वो काम करेगा इलेक्ट्रिक और इन चीज़ों पे, तो वहाँ पे हमारा जो प्रोत्साहन होगा, जो कार्बन इमिशन होगा, बिल्कुल जीरो परसेंट के आसपास आ जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। जीरो परसेंट क्या बोल सकते हो, रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि कार्बन इमिशन होगा ही होगा। प्रमोट करना है हमें क्या, energy management and energy efficiency. आपको ऊर्जा का प्रबंधन करना है और ऊर्जा की दक्षता को बढ़ावा देना है। सिंपल सी बात में कही जाए कि जो भी ऊर्जा आपने बनाई है ना, या भी जो भी ऊर्जा है आपकी, मेरी आवाज़ नहीं आ रही क्या आप सभी को? सभी को आ रही है, किसको नहीं आ रही मेरी आवाज़?
तो पार्टी वॉइस आ रही है। तो हम क्या करेंगे, ऐसा ऐसा हमें सिस्टम बनाना चाहिए या ऐसा चीज़ बनाना चाहिए जो हमारे लिए क्या हो, हेल्पफुल रहे, जो हमारे लिए क्या रहे, हेल्पफुल रहे। और हेल्पफुल रहेगा तो वो एनर्जी मैनेजमेंट सिस्टम इन इफिशियंसी होगी, उसके इफिशियंट होगा हमारे लिए। ये चीज़ आ गई कार्बन इमिशन के अंदर, दोनों पॉइंट हमने समझ लिया कि कार्बन इमिशन को बस सिंपल से बैटरी का यूज़ कर लो और हाईब्रिड जो है उस सिस्टम का यूज़ करने लग जाओ। वेस्ट मैनेजमेंट की बात की गई। अब क्या होता है कि जैसे जैसे आप काम करते जाते हो, जो गाड़ी चल रही है तो गाड़ी चल रही है तो वो वेस्ट मटेरियल जो होती है वो भी निकालती है, पॉल्यूशन रिड्यूस करती है। अब पॉल्यूशन किसके कारण हो रहा है, उसके अंदर जो हमने एनर्जी का सिस्टम यूज़ किया, एनर्जी सिस्टम मतलब जो हम पेट्रोल यूज़ कर रहे हैं, पेट्रोल का यूज़ कर रहे हैं, डीजल का यूज़ कर रहे हैं, यही चीज़ तो बनती है, यही चीज़ तो बनती है। अब इनके कारण जो है वो एनर्जी जो है वो क्या हो रही है, एनर्जी बन रही है, वो एनर्जी जो है वो हमारे एटमॉस्फेयर को पॉल्यूशन को बढ़ाती है। तो हम इनकी जगह पे इलेक्ट्रिक पावर प्लांट का यूज़ करने लग जाए, सोलर पावर प्लांट का यूज़ करने लग जाए, तो अपने आप से एनर्जी कम हो जाएगी। बाईसाइकिल जो है उसकी जगह पे बाईसाइकिल यूज़ करने लग जाए स्कूटर की जगह पे, तो क्या हो, साइकिल और इलेक्ट्रिक स्कूटर के साथ समेकित करना है और इंटीग्रेशन करना है, जिससे हम क्या ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टेंस को कवर कर सकें और पॉल्यूशन को कम कर सकें। सिंपल सी बात। कंक्लूजन आप दे सकते हो अपने अकॉर्डिंग कि ऑटोमोबाइल का जो है, ऑटोमोबाइल के अंदर जब भी बनाया जाता है तो उनको इन तीनों चारों जो पॉइंट है उनका यूज़ करके किसी भी कंपनी को, किसी भी टेक्नोलॉजी को बनाना चाहिए, ठीक है। नवीकरणीय प्रौद्योगिकियों का यूज़ करके हमें किसी भी चीज़ को बनाना चाहिए, जिससे क्या होता है कि हमारा पर्यावरण को शुद्ध रखा जा सकता है, और पर्यावरण अगर शुद्ध रह पाता है तो इसकी वजह से हमारा जो इनिशिएटिव है वो शक्तिशाली हो पाता है, पावरफुल हो पाता है, और जो हमारा जो भी चीज़ हमने मोटिव, जो भी चीज़ हमने बनाया है, ठीक है, ठीक है, तो वो सभी चीज़ें हमारे क्या होता है कि जो ऑटोमोटिव इंडस्ट्री है, ठीक है, dedication to the cleaner and greener for the more sustainable future, जो भी चीज़ें देख के बनाई जाती है वो सभी चीज़ें आपकी सस्टेनेबल फ्यूचर को देख के बनाया जाता है, आगे के भविष्य को देख के बनाया जाता है, समर्पण करते हुए। तो ये आपका यहाँ पे कंक्लूजन हो जाता है, अपने अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो। तो चलिए यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन हो जाता है फिनिश। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन, और सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे क्या कि given below are the three out of the seventeen sustainable, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, सेवनटीन सस्टेनेबल में से तीन आपको दिए हुए हैं, एक दो तीन। Development goals formulated by the United Nation in 2015, 2015 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा तैयार किए गए शस्त्र सहत सतत विकास लक्ष्य एसडीजी में से तीन नीचे दिए गए हैं, एक दो तीन। इन तीनों के बारे में, जैसे टू वाला जो है वो भुखमरी के ऊपर है, सिक्स वाला जो है वो पानी की उपलब्धता के ऊपर है, इलेवन वाला जो है वो शहरों में मानव बस्तियों को समावेशित और सुरक्षित, लचीला और टिकाऊ बनाने के, ठीक है।
ये तो अब क्या करना है, ये तो दिया, अब इसके बाद नीचे आपके लिए क्वेश्चन दे दिया यहाँ पे कि सिलेक्ट करना है एनी इसमें से टू और ब्रीफली उसे एक्सप्लेन करना है। सिलेक्ट करना है any two S D G, briefly discuss the five step, ठीक है, that need to be the taken by the any country to achieve the same of the year 2030। मतलब 2030 तक इसका जो इनिशिएटिव है एसडीजी का जो इनिशिएटिव है वो अचीव करने के लिए किसी कंट्री ने कौन से पांच स्टेप चलाए हैं इन इनमें इनके लिए, तो इनमें से किसी दो के बारे में आपको बताना है किसी भी कंट्री को लेते हुए। फिर इसी के और में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, assess the relevance and sustainable development goal in improving the quality of life, मतलब जीवन की गुणवत्ता को सुधार के लिए सतत विकास लक्ष्य की प्रासंगिकता का आकलन करें, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एसडीजी के बारे में बताना है और यहाँ पे किन्हीं दो एसडीजी का चयन करना है जो 2030 तक इसे प्राप्त कर सके और किसी भी देश द्वारा उठाए जाने वाले पांच कदमों को आपको चर्चा करनी। समझ आ गया मैंने क्या बोला क्वेश्चन? अगर आपने को क्वेश्चन समझ आ गया ना, समझ लो कि आपको सब कुछ समझ आ गया। अगर क्वेश्चन नहीं समझ आया तो अब दिक्कत आएगी, ठीक है। आपको सिंपल से सत्रह दिए हुए हैं, उन सत्रह में से, ठीक है, ठीक, यहाँ पे आपको क्या दिए हुए हैं, सत्रह दिए हुए हैं। अब इन सत्रह मैंने जो क्या जैसे क्या दिया क्वेश्चन में, क्वेश्चन आप समझो दोबारा से एक बार क्वेश्चन समझ लो, आपको समझ आ जाए। जैसे मैंने क्या बोला, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, एसडीजी की बात की जाए वो दिया हुआ है, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के सेवनटीन क्या है आपके गोल्स हैं, उस सेवनटीन में से थ्री गोल्स आपको यहाँ पे लिख के दे दिए। अब इन गोल्स का ना 2030 तक लॉ बनाए गए हैं कि इन गोल्स के 2030 तक ये गोल्स को ये अचीव कर सकते हैं। तो इसके लिए किसी कंट्री के द्वारा पांच कदम कौन से उठाए गए हैं ताकि ये गोल्स को वो अचीव कर पाए, उसके बारे में हमको बताना है, समझे। आइए देखते हैं। अब आप जानते हो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, सिंपल सी बात है, जो भी चीज़ें हम बता रहे हैं, ठीक है, जो भी होता है, जो भी आप बात करते हो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के अंदर, तो वहाँ पे ग्लोबली आप यूज़ करते हो। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है, सतत विकास का मतलब क्या होता है कि जो भी आपने यूज़ किया, जितना भी आपने यूज़ किया, मटेरियल को यूज़ किया सतत विकास के अंदर, उसको आगे वाले भविष्य को देखते हुए आपको काम करना होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर। इसी को हम ग्लोबल गोल के नाम से भी जानते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को ग्लोबल गोल के नाम से भी हम जानते हैं। ये 2015 में इनिशिएटिव चलाया गया था, जिसके अंदर क्या किया गया, 2015 में एक ऐसा लॉ चलाया गया, ठीक है, जिसमें 2030 तक इसके अंदर लॉज बनाए गए कि जो भुखमरी है तो सभी को भुखमरी से रिलेटेड चीज़ों के लिए, भूख से रिलेटेड चीज़ों के लिए कुछ इनिशिएटिव चलाई जाए ताकि उनको भूख जो है उनकी कम हो सके।
पानी का वातावरण जो है, ठीक है, सिंपल सी बात की जाए कि जो पानी है उसके अंदर जितने भी पॉल्यूशन है या पॉल्यूटेंट है उसको कम करने के लिए इनिशिएटिव चलाया गया। तो एसडीजी यही चीज़ है। अब इसके अंदर सेवनटीन एसडीजी चलाए गए हैं। एसडीजी यह पिछड़े देशों के विकास के क्रम में प्राथमिकता प्रदान करती है, मतलब जो भी आपके पिछड़े देश हैं उनके लिए ये यूज़फुल है। और एसडीजी जो है आपकी एलिमिनेट की गई है, जो भुखमरी है महिलाओं के लिए खिलाफ जो है भेदभाव को समाप्त करने के लिए भी बनाया गया। जो हमारे बीचों में भेदभाव है ना, ठीक है, तो ये सभी चीज़ें क्या है हमारे लिए हेल्पफुल है। तो ये सेवन आपके एसडीजी की बात आई है। अब यहाँ पे सेवनटीन एसडीजी मैंने सारे आपके यहाँ पे लिख दिए किस तरीके से वर्क करा है। जैसे फर्स्ट एसडीजी क्या है, वो आपके कंप्लीट करना चाहता है। फर्स्ट एस डी का काम है complete the end of the poverty, मतलब गरीबों की पूर्णतः समाप्ति करनी है, एंड करना आपको हंगर को। इसी की बात करनी है भुखमरी की समाप्ति। इस सेकंड वाले की हमें बात करनी है good health and quality of the life, मतलब अच्छा स्वास्थ्य और जीवन स्तर आपका रहना चाहिए, ठीक है। एक तो ये वाले पॉइंट आपके सेवनटीन के सेवनटीन आपको नहीं पढ़ने हैं, हमें बात करनी है दो के ऊपर। तो हम बात करते हैं आपका जीरो हंगर के ऊपर सबसे पहले एसडीजी जो है वो आपका सेकंड के ऊपर, और फिर बात करेंगे हम आगे के ऊपर, ठीक है। तो एसडीजी सेकंड की बात, भूखमरी को आपको ख़त्म करना है, इसके लिए क्या किया गया है आप जानते हो कि आपके भूखमरी को ख़त्म करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है, आप वो छोड़ो तो मिड डे मील योजना आप जानते हो ना किस लिए यूज चलाई गई थी मिड डे मील योजना, कि लोगों बच्चों को जो है वो ज़्यादातर केस में आपको खाना स्कूल में मिल सके और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है स्कूल में अपनी पढ़ाई को करने के लिए आ सके। सेकंड, अभी आप जानते हो कि राशन व्यवस्था आपको दिखा दी गई है। राशन व्यवस्था आप जानते हो ना, राशन कार्ड के थ्रू आपको राशन मिलता है। भूख को समाप्त करने के लिए आपको फूड सिक्योरिटी दी गई है, मतलब कि आपको खाद्य सुरक्षा प्राप्त की गई है, जिसमें पोषण का जो है सुधार करना, सतत कृषि को बढ़ावा देना, है ना, कृषि को बढ़ावा दो, पोषण के स्तर में सुधार कर दो, मतलब खाना जो है उसके स्तर में। और आज भी आप जानते हो कि अगर ये सभी चीज़ें बन जाए और ये सभी चीज़ हो जाए तो हमें पौष्टिक आहार अगर मिलने लग जाए तो हमारी जो हेल्थ है वो अपने आप से वर्क करना स्टार्ट हो जाएगी। आज भी फोर्टी परसेंट जो चाइल्ड है उनकी मृत्यु खाने की ही वजह से होती है। चालीस परसेंट लोग अभी आज भी जो बच्चों की मृत्यु हो रही है, मर रहे हैं, वो किसकी वजह से? खाने की वजह से, जीरो हंगर। तो इसी के लिए हमें डोमेस्टिक फूड प्रोडक्शन करना चाहिए, घरेलू खाद्य उत्पादन करना चाहिए, ability to import the food grains करनी चाहिए, खाद्य आयात करने की क्षमता होनी चाहिए, और access to food grain and the dependent of the purchasing the power of the household, मतलब हमें क्या करना चाहिए, खरीदने की क्षमता रखनी चाहिए, ठीक है, ये चीज़ है। अब हमें कौन कौन से पॉइंट हमारे यहाँ भारत या किसी के भी थ्रू कंट्री की बात की है तो हम भारत ले लेते हैं, उसके थ्रू कौन कौन से पांच पॉइंट इस एस डी जी टू के लिए चलाई गई है वो देखते हैं हम बड़े अच्छे तरीके से, ठीक है। इंडिया में क्या कौन से पांच तरीके चलाए गए हैं, कौन से पांच इनिशिएटिव चलाए गए।
सबसे पहला फूड सिक्योरिटी के लिए क्या किया गया है, खाद्य सुरक्षा के लिए यहाँ पे क्या किया गया, तो यहाँ पे आपके लिए खाद्य सुरक्षा के लिए आपका एन एफ एस ए बनाया गया है। ये एन एफ एस ए क्या होता है, ये आपका क्या है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है जो 2013 के तहत में बनाया गया है, जिसके थ्रू आपका सबसे बड़ा खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम चलाया गया है। सभी को फूड सिक्योरिटी मिलेगी 2013 एक्ट के थ्रू। इसमें क्या है, इसमें आपका भारत की दो तिहाई आबादी जो है शामिल है, जिसमें महिलाओं को राशन कार्ड दिया जाता है राशन पे, ठीक है, यस इनफ है, और सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। और यह योजना जो है ए ए वाई या अन्य योजना के नाम से जाना जाता है, जिसपे राशन कार्ड के ऊपर आपको खाना प्रोवाइड किया जाता है, मतलब अन्न दिए जाते हैं। सेकंड आता है आपका न्यूट्रिशन सिक्योरिटी की बात की जाए, पोषण सुरक्षा न्यूट्रिशन सिक्योरिटी की बात करोगे तो इसमें क्या होता है, हम जानते हैं कि हमारे अगर न्यूट्रिशन सारे रहेंगे, ठीक है, इलेवन क्वेश्चन है, न्यूट्रिशन सभी रहेंगे, स्वच्छता मिली रहेगी, तो हमारा पर्यावरण जो होगा वो शुद्ध रहेगा, हमारा बॉडी जो रहेगी, हमारी सभी चीज़ जेनेटिक्स जो होंगे, हाइजीन रहेगी, जेनेटिक ठीक रहेगा, इन्वायरमेंट ठीक रहेगा, सब कुछ हमारा प्रोवाइडेड रहेगा। तो इसीलिए हमारे लिए जो प्रधानमंत्री मृत वंदन योजना जो है वो किशोरियों के लिए योजना चलाया गया है, मतलब गर्ल्स के लिए एक स्कीम चलाई गई है एडोलसेंस गर्ल के लिए, कि उन्हें भरपूर मात्रा में पोषण मिलना चाहिए, जिसकी वजह से आपका माल न्यूट्रिशन जो है अगर उन्हें मिलता ही रहता है तो हाइजीन रहती है और जेनेटिक अच्छी रहती है, ठीक है, ये चीज़ बात है। एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी की बात की जाए, कृषि की उत्पादकता की बात की जाए, तो वहाँ पे हमें कृषि की उत्पादकता में भी बढ़ा बढ़ोतरी दिखानी पड़ेगी, फार्मिंग में इंक्रीज़ करना पड़ेगा, क्योंकि जो बढ़ती हुई जनसंख्या उन सभी को ये जो है मिलना चाहिए, ठीक है। तो इम्प्रूव करना है क्रॉप की प्रोडक्टिविटी को, बेहतर फसल उत्पादकता आपको मिलनी चाहिए। ये सारे पॉइंट आपके लिए रिमेम्बरेबल है, तो इसलिए मैं आपको पढ़ के बता दे रहा हूँ, अगर आप पढ़ सकते हो तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Increase in live stock productivity की बात करें, पशुधन उत्पादन में वृद्धि की बात करेंगे, ठीक है। कोई लागत लग रही है, कॉस्ट इफेक्टिव होने चाहिए, वो फसल में तीव्रता होनी चाहिए। आप जानते हो तीव्रता किस तरीके से, फलों को पका के इंजेक्शन करके दे देते हैं। इंक्रीज करनी चाहिए इंटेंसिटी ऑफ क्रॉपिंग में, बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको करना चाहिए, पौधों को उगाना चाहिए, डाइवर्सिटी देनी चाहिए, प्राइस अच्छी रखनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हमें क्या करनी चाहिए, इन पॉइंटों के अंदर एस डी जी टू के अंदर आपका आ जाता है। फिर मॉनिटरिंग करनी चाहिए, निगरानी रखनी चाहिए, और भूख को समाप्त करने के लिए हमारा सपोर्टिव कैंपेन चलाना चाहिए, तभी सभी उससे अवेयर हो पाए और अपने स्टोरेज को कर पाए, ठीक है, ये आता है। तो ये आपके पांचों के पांचों पॉइंट हो गए जो आपके एस डी जी टू के लिए चलाए जाते हैं इनिशिएटिव। फिर एस डी जी सिक्स के लिए जो क्लीन वाटर सैनिटेशन की बात की जाए, एस डी जी सिक्स के लिए स्वच्छ जल और स्वच्छता की बात की जाए। अब आपको स्वच्छ करना है जल को, आपको क्या करना है, बिल्कुल साफ करना है, तो उसके लिए आप कौन सा इनिशिएटिव चलाओगे, किस तरीके से चलाओगे। तो आप जानते हो कि आपके जल जो है बिल्कुल साफ जल की भी बात की जाए हमारे।
सफा साफ जल की भी बात की जाए तो हमारे लिए बहुत कम जल आपके सरफेस के ऊपर अभी भी अवेलेबल है। तो फोर परसेंट जो इंडिया में वर्ल्ड वाइड जो फ्रेश जल है उस रिसोर्सेज का हम यूज़ करते हैं। पॉल्यूशन जो है वो आपका सेवनटीन परसेंट जो है सेवनटीन परसेंट वर्ल्ड के अंदर जो है वह पॉपुलेशन जो है वो आपका सेवनटीन परसेंट जल का यूज़ करती है। हमारे पास फोर परसेंट है, वो सेवनटीन परसेंट का यूज़ करे। दो हज़ार तीस तक इसकी जो डिमांड होगी वो दुगनी हो जाएगी, जो जल की डिमांड है वो दो हज़ार तीस तक दुगनी हो जाएगी, और जिसकी वजह से हमारा जल जो है, जल की जो नीड्स होगी वो कम होने लग जाएगी, जिसकी वजह से बीमारियां जो होगी, जो भी डिसीज़ होंगे वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी, और जिसकी वजह से मृत्यु का जो दर है वो अपने आप से बढ़ जाएगा। ठीक है, क्योंकि आप जानते हो डिसीज़ जो होंगे पानियों के कारण, और पाँच वर्षीय जो डिसीज़ अभी ज़्यादातर जो केसेस में हो रही है वो वाटर के कारण ही होता है, वाटर में। तो एस डी जी सिक्स के कुछ इनिशिएटिव है, वो देखते हैं हम कौन कौन से इनिशिएटिव है यहाँ पे एस डी जी सिक्स के अंदर। क्लियर है आप सभी को एस डी जी टू और ये? कोई भी इशू है तो बता सकते हो अभी आप। Safe and affordable drinking water for all, आप सभी को सुरक्षित और सस्ता पीने का पानी मिलना चाहिए। अब जानो, ठीक है, ठीक है, क्या बोला गया कि आप सभी को पानी मिले वो आपका बिल्कुल सेफ होना चाहिए। जल संचयन जो है वो चुनौती बहुत ज़्यादा है। आप नाइन्टी सिक्स परसेंट जो है मिनिस्ट्री जल जो है जल शक्ति वो पानी को इकट्ठा करती है और आप तक पानी को पहुंचाती है। ठीक है, आप तक क्या करती है, पानी को पहुंचाती है। और ये अभियान जो है वो conservation, water conservation, rain water harvesting, renewable water bodies की बारी बात करती है, ये सभी चीज़ें। तो हमें पानी जो होती है वो भरपूर मात्रा में भरपूर मात्रा में मिलनी चाहिए। आवाज़ नहीं आ रही क्या सभी को? आ रही है, किसको नहीं आ रही? ठीक है, तो इससे क्या होता है, हमें सेफ अफोर्डेबल वाटर भी मिल पाएगा और ड्रिंकिंग वाटर जो है वो सबको मिल पाएगा, क्योंकि जल शक्ति जो है ये सारा का सारा काम संभालती है। वाटर की क्वालिटी को हमें इंक्रीज़ करना है, पानी की गुणवत्ता, क्योंकि हमें पानी जो होगी वो बिल्कुल साफ चाहिए। अदरवाइज़ अगर पानी के अंदर हमारा क्या होगा, अगर कोई भी पॉल्यूटेंट मिला आता है, अगर हम उसको पी लेते हैं तो हमारी जो बॉडी होगी, हेल्थ जो होगी वो अपने आप से ख़राब हो जाएगी। इसको देखने के लिए सेंट्रल जो है वाटर कमीशन जो होती है वो बहुत ज़्यादा, जो सेंट्रल वाटर कमीशन है उन्होंने एक्ट चलाए हुए हैं और बताया हुआ है कि सभी जो है नदियों के पानी को साफ़ किया जाए, जिसकी वजह से सभी को अच्छे पानी का रूप मिल सके, ठीक है, और पानी अच्छा मिल सके, वो क्वालिटी अच्छा मिले। Sanitation and hygiene for all, सफाई व्यवस्था और स्वच्छता सभी के लिए होना चाहिए। आप जानते हो कि आपके जो पानी है, भारत के में जो जल है मिशन जो है स्वच्छ जल अभियान अभी चल रहा है, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ जल अभियान। प्रमुख पहल जो है एक सौ नौ मिलियन घरेलू जो है सामुदायिक शौचालयों को निर्माण किया गया है। एक सौ नौ मिलियन, क्यों? क्योंकि जो शौचालय से निकला वाला जो अपशिष्ट होता है उस अपशिष्ट को जो, जो जब मिलता है, क्योंकि उस अपशिष्ट के अंदर जितने भी कम खराब मटेरियल्स होते हैं या पदार्थ होते हैं वो जब पानी के अंदर मिलते हैं तो वो वाटर पॉल्यूशन का कारण बन जाते हैं, और वह उसी वाटर का पॉल्यूशन जो हमारे लिए लाभदायक नहीं होता, हानिकारक हो जाता है, ठीक है। अब आता है वाटर रिसर्कुलेशन एंड रिसाइकलिंग। अब ज़्यादा से ज़्यादा पानी का पुनर्चक्रण करो, जो यूज़ किया हुआ पानी है उसका अगर उसका यूज़ कर सको दोबारा तो उसका यूज़ दोबारा से करो, पुनर्चक्रण करो, जिससे आप सुधार सकते हो पानी के अंदर जो भी क्वालिटी है उसको, और ये एस डी सी सिक्स के कारण आप यूज़ कर सकते हो। फिफ्थ है मैनेजमेंट करो और मॉनिटरिंग करो। ये एस डी जी सिक्स के का जो है पूरा का पूरा मैंने वो बता दिया, work किस तरीके से कर रहा है ये हमारे इसके ऊपर work. देन आपका आ जाता है कंक्लूजन लास्ट में कि ये इंडिया के ऊपर कैसे इम्पैक्ट है और टू थाउजेंड थर्टी है ना, दो हज़ार तीस तक जो है ये कैसे हमारे लक्ष्य को, गोल को अचीव करवाएगा। If the India to achieve the goal set of the agenda two thousand thirty, ठीक है, ये अचीव कैसे करेगा हमारे लक्ष्य को, नीति को बनाने में, तो जो हमारे कार्यान्वित हो रहे नीतियाँ सामंजस्य बैठा रहना चाहिए, उनके बीच में एक कोऑर्डिनेशन बना रहना चाहिए, जिससे सारे काम हो रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट और आपके स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है। साथ ही प्रशासनिक एवं छोटे स्तर पर इन नीतियों को कार्यान्वित करें, मतलब जो भी छोटे लोग हैं उनको इसके बारे में अवेयर किया जाना चाहिए ताकि वो अच्छे तरीके से इसके ऊपर काम कर सकें। सतत विकास के लक्ष्य को यदि दो हज़ार तीस तक प्राप्त किए कर लेते हैं तो भारत एक विकसित तथा समृद्ध राष्ट्र बन के तैयार हो जाएगा, एक विकासशील से आपका एक विकसित देश बन के तैयार हो जाएगा। समझो इस तरीके से अगर हम इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो ये आपका लॉ हो गया, और यहीं पे हमारा सिक्स क्वेश्चन हो जाता है खत्म। क्लियर है सबको? जल्दी से बता दो एक बार, देन हम सेवन्थ क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। जल्दी से एक बार सभी कमेंट बॉक्स के अंदर बता दे, क्लियर है? डन। तो सेवन्थ क्वेश्चन स्टार्ट करें। सेवन्थ क्वेश्चन है आपका, अच्छा क्वेश्चन है देखना। सेवन्थ क्या बोला है, कंसीडर अ कंट्री एक्स, किसी एक कंट्री एक्स को आपने कंसीडर कर लिया, कोई भी कंट्री है हमें नहीं पता। अब देखो ये आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग है, आपके कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग है, समझना। Has a vast coast line and the situated near to the equator, मतलब आपका कहाँ पे ये बैठा हुआ है, आपके इक्वेटर भूमध्य रेखा के पास रखा हुआ है। भूमध्य रेखा के पास जो वो है कंट्री है वो है। अब भूमध्य रेखा के पास जो कंट्री है उसका नाम कोई बता सकता है मुझे कि भूमध्य रेखा के पास जो कंट्री है उसका नाम क्या है? किसी भी एक कंट्री का नाम बता दो जो भूमध्य रेखा के पास होता है। भूमध्य रेखा के पास एक कंट्री, मालदीव हो गया, इंडोनेशिया हो गया, सारे भूमध्य रेखा से होके ही गुजरते हैं, ठीक है, इक्वेटर से होके। तो इनसे किसी भी एक को ले लो, मैंने इन दो का नाम बताया आपको। The following is the data to coal consumption, मतलब ये जो है डेटा दिया हुआ है, ये कोयला जो कंजप्शन किया जा रहा है ना वहाँ पे, कोयले का जो यूज़ किया जा रहा है वो दिया गया। दो हज़ार ग्यारह में आपका फिफ्टी था, दो हज़ार बारह में और बढ़ गया, दो हज़ार तेरह में और बढ़ गया, दो हज़ार चौदह में और बढ़ गया, मतलब ये इंक्रीज होता जा रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है, हो रहा है, फिर डिक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हो गया। मतलब ये एक माइलस्टोन दिया हुआ है कि कैसे आपका यूज़ हो रहा है और किस तरीके से आपका work कर रहा है, ठीक है, हमने बात कर ली।
Which has the huge reservoir for the coal, but where the government has also planned to sustainably reduce the coal usage almost zero by year 2050. इसने बोला है 2050 तक आपकी सरकार ये चाहती है कि आपका जो कोल यूज हो रहा है वो पूरा का पूरा जीरो कर दिया जाए, कोल की जगह पे उसका ऑल्टरनेट कोई और ढूंढ लिया जाए। तो उसके ऊपर आपको इन क्वेश्चनों के आंसर देने चाहिए जो नीचे आपको दिए गए। क्वेश्चन समझ आ गया? बस कोल का यूज़ ख़त्म करना है 2050 तक और उसकी जगह पे कोई और चीज़ को यूज़ करना है। ठीक है, आइए हम देखते हैं। सबसे पहला यहाँ पे बोला है based on the above data given below the question make the time series plot. ठीक है, टाइम और सीरीज प्लॉट बनाना है of the coal consumption pattern 2011 से 2021 के बीच का। ठीक है, अब ये क्या है, टाइम सीरीज प्लॉट दो तरीके के होते हैं। मैंने यहाँ पे बार के थ्रू बताया हुआ है। टाइम सीरीज प्लॉट भी आप बना सकते हो, टाइम के साथ कैसे सीरीज प्लॉट हो रहे हैं उनके ऊपर। मैंने यहाँ पे देखो बार ग्राफ के अकॉर्डिंग जो भी डेटा है उस डेटा को आपको यहाँ दिखा दिया है। बार ग्राफ के अकॉर्डिंग क्या हुआ, नीचे आपके ईयर ले लिए गए हैं, ईयर जो है 2012, 2000, 2014, 2016, 2018, 2020। अब इसके बीच में जो ये है ना, ये 2013 है, 2011 है, ये डेटा आपका नीचे बीच में दिया हुआ है। यहाँ पे 2000, यहाँ पे जो कंजप्शन हो रहे हैं वो कोल का कंजप्शन दिया हुआ है। अब इनके डेटा को बता दिया कि ये डेटा जो है यहाँ पे देखो 50 था, फिर इसके बाद 80 था, ये डेटा आपको कंजप्ट कर रहा है। तो ये जो ग्राफ बनाया गया ये ग्राफ शो कर रहा है उस डेटा को, सारी डेटा को ये ग्राफ शो करना स्टार्ट कर रहा है। तो इसने ग्राफ को मैंने इसमें दिखा दिया अपने अकॉर्डिंग, जैसा भी ये ग्राफ बस ऐसा होता है, जो भी वैल्यू ली वहाँ पे जो भी इंपैक्ट कर रहा है उसको यहाँ पे बना दो, इसको यहाँ पे बना दो। टाइम सीरीज जो है वो भी आप बना सकते हो, यहाँ पे बार ग्राफ भी बना सकते हो, टाइम के साथ कैसे कैसे बढ़ रहा है ये सीरीज, वो चीज़ है। तो आपको ग्राफ बनाने के लिए बस क्या करना होता है, नीचे आप डेटा लो एक, और उस डेटा के अकॉर्डिंग जो भी दूसरी डेटा दी हुई है इस जगह पे आपको उसको बढ़ा देना है, फिर दूसरी जगह पे इसको भी बढ़ा देना है, तीसरी जगह पे इसको भी बढ़ा देना। वो डेटा जो बढ़ रही है उस डेटा को बढ़ने से आप रोक सकते हो और काम कर सकते हो। उस प्लॉट को आप टाइम सीरीज जो प्लॉट है वो बना सकते हो। क्लियर। देन आपका सेकंड पॉइंट आता है, यहाँ पे सेकंड पॉइंट दिया हुआ है कि critically examine the coal consumption trends of the country and discuss it impact on the socio economic and environmental condition. Coal का इतना ज़्यादा आप यूज़ जो कर रहे हो, ठीक है, देश में जो कोल है उसका जो ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ हो रहा है, खपत हो रहा है, उसकी प्रवृत्ति का समालोचनात्मक परीक्षण करना है आपको। और फिर सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय परिस्थितियों पे इसके प्रभाव क्या है, मतलब समाज पे कोयला का क्या प्रभाव पड़ रहा है, आर्थिक स्थिति पे क्या पड़ रहा है और पर्यावरण पे क्या पड़ रहा है। अगर आप इसको ख़त्म कर देते हो या फिर आप इसका यूज़ करते हो तब ये बताना है। कोयले को ख़त्म कर दो तो तब तो इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, आपके लिए हेल्पफुल ही रहेगा, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा जो गैसेज जो है ना, impactful gases, green house effect gases को निकालता है, वो हमारे हेल्थ के लिए ख़राब होता है।
ठीक है, मैंने कुछ पॉइंट जो है ओवरव्यू टाइप में दिए हुए हैं, जैसे 2050 तक हमारी कंट्री जो है वो कोयले के यूज़ को क्या करना चाहती है, कम करना चाहती है। क्रिटिकली एग्जामिन करना है कोल कंजप्शन ट्रेंड्स को। कंट्री जो है 2050 तक क्या चाहती है कि कोल जो है उसका पूरा जीरो कर दो, रिड्यूस जो है वो जीरो कर दो, उसकी जगह पे कुछ और यूज़ करेंगे। अभी सबसे ज़्यादा कोल कहाँ यूज़ हो रहा है, कोल कहाँ सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है? आप जानते हो कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने में, सिटी को प्रोड्यूस करने में, ठीक है, मतलब जो भी आपका इलेक्ट्रिसिटी हो गया, विद्युत हो गया, इन सबको प्रोड्यूस करने में आपका कोल का ही यूज़ किया जा रहा है। माइनिंग में कोल जो निकल रहा है उसका। बट अगर हम इसका इसका यूज़ ख़त्म कर दें तो माइनिंग में जितने भी बंदे काम कर रहे हैं वो क्या होंगे, ख़त्म, उनके काम की स्थिति ख़त्म, बेरोज़गार हो गए, क्योंकि उनको अब नई स्थिति आई। सपोज मानो कि मैंने मैं विंड एनर्जी लेके आया, नई विंड एनर्जी लेके आया, तो विंड एनर्जी की टेक्नोलॉजी को तो उनको सीखना पड़ेगा। अभी वो माइनिंग में काम कर रहे थे, बट माइनिंग में काम करने वाली एनर्जी जो जो काम कर रहे थे वो विंड एनर्जी में थोड़ी ना करना पड़ेगा उसे। तो वहाँ से क्या होगा, वो उनकी बेरोजगारी हो जाएगी, आर्थिक स्थिति में वहाँ खराबी आ गई। अब हमने कोल की जगह पे विंड एनर्जी की, तो इसकी वजह से यहाँ पे जो पॉल्यूशन हो रहा था वो पॉल्यूशन यहाँ पे कम हो गया, तो इससे हमारा जो था पर्यावरण भी अच्छा हो गया। पर्यावरण से जो जो भी हमारी जो भी हमारी जो बोला जाए तो पॉल्यूशन के जो पॉल्यूटेंट थे वो सारे के सारे ख़त्म होते जाने लग गए। तो सिंपल सी बात है, सोशियो चेंजेस की बात की जाए, सामाजिक रूप से परिवर्तन की बात की जाए, तो जो हमारे सामाजिक परिवर्तन है वो सामान्य करना पड़ता है, क्योंकि जो हमारे समाज है उस समाज के ऊपर इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ेगा, क्योंकि लोग जो हैं वो बेरोज़गार होते जाएंगे, लैक ऑफ एम्प्लॉयबिलिटी आ जाएगी, मतलब रोज़गार में कमी हो जाएगी। सामाजिक रूप से जो है हमारा इन्वायरमेंट के ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ेगा। इन्वायरमेंट इफेक्ट की बात की जाए तो एनर्जी सिक्योरिटी की बात की जाए तो रिड्यूस करना पड़ेगा कोल के कंजप्शन को, और कोल की एनर्जी को हम रिड्यूस करेंगे और मूव करेंगे हम एनर्जी सिक्योरिटी की तरफ, ताकि हमारा जो एनर्जी है वो इन्वायरमेंट है वो कम हो सके। पॉल्यूशन को कम कर सकते हो किससे, आप रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करके। रिन्यूएबल एनर्जी जानते हो कौन सी होती है? वो एनर्जी जो कम से कम पॉल्यूशन करती है, और वो एनर्जी कौन सी होती है, जैसे सौर ऊर्जा हो गया, आपका एनर्जी जियो थर्मल एनर्जी हो गई, ये सारे के सारे कौन से होते हैं, ये रिन्यूएबल एनर्जी ही होते हैं, कंट्री के अंदर यूज़ किए जाते हैं, और ये क्लाइमेट चेंज के लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है। आप जानते हो ना कि हम बोलते हैं कि चार चार महीने का सारे के सारे वेदर होने चाहिए, बट आज कहाँ होते हैं? आज ठंड इतनी बढ़ गई, ठंड एकदम से ख़त्म हो गई, गर्मी बढ़ गई, गर्मी ख़त्म हो गई, कुछ नहीं होता, कुछ सिस्टमेटिक थोड़ी ना होता है। तो पर्यावरणीय प्रभाव जो है वो हमारा पड़ गया। दोनों हमने प्रभाव की बात कर ली, यहाँ पे नवीकरणीय की बात कर ली कि नवीकरणीय एनर्जी क्या होती है आपकी। अब थर्ड आपसे पूछा गया है यहाँ पे पॉइंट क्या, थर्ड पॉइंट आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि सजेस्ट करना आपको some measures that the country should adopt to sustainability reduce the greenhouse emission and air pollution by the year 2050। अब आपको कंट्री को सजेस्ट करना है कि भैया इस चीज़ को यूज़ करो ताकि आपकी ग्रीन हाउस इफेक्ट जो इमिशन गैसेज है लाइक मीथेन।
ब्रोमीन, ठीक है, क्लोरीन, ये सारे गैसेस जो हैं ये इनको ख़त्म किया जा सके और पॉल्यूशन को भी ख़त्म किया जा सके। किसको? पॉल्यूशन को भी ख़त्म किया जा सके। आइए हम बात करते हैं क्या क्या हम इनिशिएटिव चला सकते हैं ताकि इनको ख़त्म किया जा सके। थर्ड पॉइंट में हम सजेस्ट करते हैं, आइए सजेस्ट भी कर लेते हैं, कुछ कुछ सजेस्ट भी कर लेना चाहिए, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या है, गैसेज लाइक जो गैसेस की बात की जाए, गैसेज मीथेन, ब्रोमीन, ये सारे गैसेज आप जानते हो कि ये बहुत ज़्यादा मात्रा में निकलता है। किसकी वजह से? अगर कोल जल रहा है, कोयला, पेट्रोलियम, ये सब जल रहे हैं, तो इसमें सबसे ज़्यादा गैसेज ये सारे निकलते हैं, क्योंकि इन्हें हम जीवाश्म ईंधन कहते हैं। क्या कहते हैं? फॉसिल फ्यूल कहते हैं। यह फॉसिल फ्यूल ही ओजोन लेयर डिप्लीशन का रीज़न भी बना है, याद रखना, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप गैसेज यूज़ कर रहे हो वही तो आपका डिप्लीशन का रीज़न बन रहा है। तो ये आपका वातावरण को प्रदूषित भी करता है। ओजोन जो परत है वो ओजोन परत क्या करती है, इन गैसेस को रिफ्लेक्ट कर देती है और इसमें हीट का बढ़ने का रीज़न बन जाता है, जिसे green house effect, global warming कहा जाता है। उसको कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन जो है, जैसे वायु ऊर्जा, सौर ऊर्जा और जल ऊर्जा का उपयोग करो। हम इन ऊर्जा का अगर यूज़ करने लग जाए, रिन्यूएबल रिसोर्सेज का यूज़ करने लग जाए, तो हम पॉल्यूशन को कम कर देंगे। और पॉल्यूशन कम हो जाएगा तो इसकी वजह से आपके जो ये गैसेज निकल रहे हैं, मीथेन और ये सब, ये सारे के सारे गैसेज भी क्या होंगे, ख़त्म होते जाएंगे। तो विंड एनर्जी क्या होती है? विंड एनर्जी एक ऐसी एनर्जी होती है जो एयर के थ्रू टरबाइन को घुमा के हम करते हैं, उत्पन्न करते हैं। और ये गुड ऑप्शन होता है हमारे रिड्यूस करने के लिए ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए, क्योंकि इसमें से कोई भी एनर्जी या कोई भी गैस ऐसी नहीं निकलती है जो हमारे इन्वायरमेंट को इम्पैक्ट करे। सौर ऊर्जा की बात की जाए, सोलर एनर्जी की बात की जाए, ये भी हमारा गुड ऑप्शन है, क्योंकि ये ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है गैसेज है उनको इमिट नहीं करती है, या कोई भी गैसेज ऐसा जो नहीं है जो ग्रीन हाउस इफेक्ट जिसको बाहर ये निकालती हो, ना ना ना। सोलर एनर्जी के बारे में जानते हो ना, सोलर पैनल, सन आया, उससे एनर्जी को प्रोड्यूस किया, उससे हमें फ़ायदा हो जाता है। तो इसमें क्या क्या होते हैं, क्या क्या होता है, कहाँ कहाँ से एनर्जी निकलता है, तो इसके पॉइंट याद रखना। इसमें क्या होता है, एक बैकग्राउंड होता है, पृष्ठभूमि होती है जिस पे सूरज का सूरज की रोशनी पड़ती है, सौर ऊर्जा उत्पादक सामग्री होती है, ठीक है, बैकग्राउंड होता है, सोलर एनर्जी प्रोड्यूसिंग मटेरियल होता है और सोलर एनर्जी सेल होता है। ये तीन चीज़ों की वजह से हमारी एनर्जी जो होती है वो प्रोड्यूस हो पाती है, ठीक है। सोलर वाटर एनर्जी की बात की जाए तो जल जल ऊर्जा भी हमारे लिए क्या होती है, इसके लिए काम करती है, जल ऊर्जा भी उत्पन्न होती है। तो हाइड्रो पावर प्लांट क्या होता है, पानी आया, टरबाइन है, घूमेगा, टरबाइन घूमा, टरबाइन घूमने की वजह से इलेक्ट्रिक जो है काइनेटिक बनी। काइनेटिक मतलब बोल सकते हो कोई चीज़ रुकी हुई है, रुकी हुई चीज़ चलने लग जाए तो चलने की वजह से क्या होगा, वो आपकी काइनेटिक में आ जाएगी। काइनेटिक मतलब कह सकते हो आप वो चलने लगेगी और चलने की वजह से जो होती है वो एनर्जी प्रोड्यूस होती है, उसे ही हम क्या करने लग जाते हैं, काइनेटिक एनर्जी वो कहने लग जाते हैं। हाइड्रो पावर प्लांट में हार्वेस्टिंग करके भी हम कर सकते हैं, क्योंकि हम डैम के थ्रू ही हम पानी का इकट्ठा करते हैं और उसको फिर टरबाइन पे गिरा कर हम इसका बात करते हैं। अब 2050 तक ग्रीन हाउस इफेक्ट को, प्रदूषण को कम करने के लिए काफ़ी हद तक उपाय सुझाव दिए गए हैं ऊपर, लेकिन कुछ हमने और भी अपनाया है जो नीचे दिए गए हैं। आइए देखते हैं क्या क्या अपनाया हमने, वो देखते हैं। अब बात ये सिंपल सी यहाँ पे ये है।
कि आप कौन कौन से और पॉइंट अपना सकते हो जिससे आप पॉल्यूशन को कम कर सकते हो। पॉल्यूशन कम करने के लिए हम वृक्ष को रोपण कर सकते हैं, पहले वाइल्ड लाइफ कंजर्व कर सकते हो और ट्री प्लांटेशन कर सकते हो। वन्य जीव संरक्षण करो और वृक्ष का रोपण करो। ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षों को लगाओगे, वृक्ष रोपण करोगे, ट्रीज लगाओगे, जिसकी वजह से प्लांटेशन होगा और इस स्कीम के अकॉर्डिंग क्या करोगे आप, पॉल्यूशन को कम कर पाओगे, ठीक है। फिर सेकंड पॉइंट हम बात कर रहे थे, वृक्ष के माध्यम से आप कार्बन जो है, कार्बन का उसको भी शोष अवशोषण करवा दोगे, मतलब क्या कह सकते हो, एब्जॉर्ब हो जाएगा और एब्जॉर्ब करने की वजह से हमारी बायोडाइवर्सिटी है वो भी हमारी प्रोटेक्ट रहेगी। बात खत्म। सेकंड आता है use of the latest energy sources, मतलब नवीनतम ऊर्जा स्रोतों का उपयोग करो। नवीनतम मतलब जैसे विंड एनर्जी हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, इन हाइड्रो पावर प्लांट हो गया, इन सभी चीज़ों का यूज़ करो ताकि आपकी एनर्जी जो होगी वो कम से कम पॉल्यूशन को इंक्रीज करे। कीपिंग पब्लिक ट्रांसपोर्ट क्लीन, मतलब क्या करना है, सार्वजनिक परिवहनों का स्वच्छ बनाए रखना और ज़्यादातर इसका ही यूज़ करना, क्योंकि अगर पर्सनल हम प्राइवेट यूज़ करते हैं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी का, क्योंकि सब प्राइवेट यूज़ करने हैं तो एनर्जी ज़्यादा यूज़ होगी। अब दो जने बैठ के अगर जा रहे हैं एक कार के अंदर तो वो एनर्जी को ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। अब एक बस जा रहा है तो उसमें से कम से कम पचास लोग बैठे हुए हैं, तो अगर पचास पच्चीस गाड़ियाँ चलने की जगह अब एक गाड़ी चल रहा है तो वो कम पॉल्यूशन को करेगा। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को हमें क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए। तो इस तरीके से हमने क्या देख लिया यहाँ पे ये पॉइंट्स। इन द लास्ट में हम क्या कह सकते हैं, कंक्लूजन कह सकते हैं इस प्रकार की 2050 तक जो हमारे इनिशिएटिव चलाई गई है शून्य कार्बन करने के लिए किसी देश के लिए सामाजिक और आर्थिक रूप से ये क्या है, पर्यावरणीय क्षेत्र में महत्वपूर्ण प्रभाव डालेगा, जिससे प्राकृतिक संसाधन के लिए नवीनतम, ठीक है, या नवीकरणीय स्रोतों की उचित प्रबंधन के प्रति ध्यान दिया जाएगा और लोग उसके उपयोग करने के लिए प्रेरित करेंगे। क्योंकि नव नवीकरणीय ऊर्जा का ज़्यादा से ज़्यादा जितना यूज़ करोगे आप, वो आपके लिए हेल्पफुल है, क्योंकि वो कम से कम पॉल्यूशन करता है और पॉल्यूशन कम होगा तो हमारे लिए मोटिवेशन होगा कि हमारी हेल्थ पे कोई भी इम्पैक्ट नहीं डालेगा। तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज को प्रमोट करना चाहिए हमें। अब क्या आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन पे चलते हैं हम। ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा अच्छे तरीके से, बता दो एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर तेजी से, तेजी में बता दो सभी के सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन के ऊपर हम चलते हैं और बात करते हैं, आइए देखते हैं। Based on the diagram given below answer the following question. नीचे दिए गए आरेख के आधार पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं आप, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे जो दिया हुआ है क्या है, पहले घास है, घास के साथ ये सारे के सारे बताए गए हैं कि ग्रास हो गया, म्यूल हो गया, खच्चर हो गया, डियर हो गया, आपका बटरफ्लाई हो गई, ठीक है, और भेड़िया हो गया, ये सब चीज़ आपको दिए हुए। अब ये दिया हुआ तो इससे आपको पता चल रहा होगा, अब जानवर दिए हुए हैं, घास दिया हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे फूड चेन की बात होने वाली है।
इसके फूड चेन, खाद्य श्रृंखला की बात होने वाली है। कौन किसको खाता है, कौन किसको खाता है, एक चेन बनाता हुआ जाता है, ठीक है। ये फर्स्ट पॉइंट दिया है identify the type of ecosystem starting appropriate reason. आपको ये बताना है उपयुक्त कारणों को बताते हुए कि पारिति पारितंत्र के प्रकार को पहचान कीजिए, कौन सा पारितंत्र है और किस तरीके से ये पूरा काम कर रहा है। अब वर्ड आया यहाँ पे घास, तो घास आते ही आप समझ जाओ कि ये जो Ecosystem है वो कौन सा Ecosystem है, ग्रास Ecosystem है, क्योंकि इसके अंदर क्या यूज़ किया जा रहा है, आपके घास यूज़ किया जा रहा है, घास का यूज़ करके आपको बनाया जा रहा है एक सिस्टम, तो ग्रास Ecosystem कहा जाता है इसको, ठीक है। सेकंड, अभी इसका रीज़न भी देंगे, comment on the biotic abiotic feature of this ecosystem. आपको बताना है इसमें पारितंत्र के अंदर कि जैविक और अजैविक विविधता पर टिप्पणी करनी है, ठीक है। ड्रॉ करना है functional food web consisting of all the organising shown in the diagram. आपको यहाँ पे पहले इस फूड चेन जो बन रहा है, इस फूड चेन को ऑर्गेनाइज करके बताना है कौन किसको खा रहा है, एक पूरा सिस्टम बनाना है, ठीक है, ये चीज़। तो आलेख दिखाते हुए ये भी हम दिखाएंगे। एंड फिर ब्रीफली मेंशन करना है इंपॉर्टेंस ऑफ दिस Ecosystem, पारितंत्र के महत्व को संक्षेप में उल्लेख करना है, ठीक है। आइए देखते हैं इन सभी पॉइंटों को एक एक करके जानते हैं और अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। हमने क्या किया, टाइप्स ऑफ Ecosystem की बात की तो हमने बात की ग्रास की बात आई, तो यहाँ पे ग्रास Ecosystem है। ये रीज़न क्या है, रीज़न सिंपल सी बात है कि इसमें इस पारितंत्र में जो है प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय, मतलब पहले क्या है ग्रास आया जो प्रोड्यूसर था, फिर उसके बाद दूसरा सिस्टम आया है ना, जिसमें आपका जो घास को खाने वाले थे, फिर उस जो टर्टल था उस टर्टल को खाने के लिए कोई दूसरा आया है ना, या फ्रॉग की बात कर सकते हो, टर्टल आया, फिर टर्टल के बाद फ्रॉग आया, तो ये सभी के सभी क्या है एक दूसरे को खाते जा रहे खाते जा रहे हैं। तो सबसे पहला प्राथमिक, द्वितीय और तृतीय, मतलब पहला प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी कंज्यूमर जो थे वो आने स्टार्ट हुए, तो इसीलिए इसको हमने ग्रास Ecosystem के नाम से जाना। प्राइमरी प्रोड्यूसर कौन होते हैं, जो फोटोसिंथेसिस करके खाना बनाते हैं, अपना खाना। इनके पास हंड्रेड परसेंट एनर्जी होती है अपनी, क्योंकि इन्होंने अपना खाना खुद बनाया है। अब कोई आया, ठीक है, उसने इसको खा लिया, मतलब प्राइमरी जैसे हमने फल वल कोई भी पकाए इसने और उसको हमने खा लिया, तो क्या होता है टेन परसेंट लो फॉलो होता है इसमें। क्या याद रखना एक वर्ड, टेन परसेंट लो, यहाँ पे हंड्रेड था, फिर जै, जैसे ही इसने जैसे प्रकाश संश्लेषण करके पौधों ने अपने खाना बनाया फोटोसिंथेसिस करके, उनके खाने को हमने खाया, तो हमारे पास ओनली टेन परसेंट ही आएगा, नाइन्टी परसेंट जो है वो हीट लॉस में चला जाएगा, ठीक है। अब क्या है, हंड्रेड का टेन परसेंट क्या होता है, टेन, मतलब हमारे पास ओनली टेन एनर्जी ही मिलेगी। फिर उसके बाद हमने जो खाया, हमें अगर कोई, हमें मीन्स मान सकते हो टर्टल आया था, उसको फ्रॉग ने खा लिया तो फ्रॉग ने उसको खाया तो अब फ्रॉग के पास जो एनर्जी जाएगी उसका भी टेन परसेंट, मतलब दस का टेन परसेंट जो है वो एक, मतलब उसके पास एक एनर्जी जाने वाली है। फोर्थ अगर कोई बंदा इसको खाता है तो इसके पास जीरो पॉइंट वन एनर्जी जो जाएगी और सारे के सारे लॉस हो जाएगी। तो इस तरीके से जो एनर्जी है वो चलता जाता है। और यहाँ पे मैंने प्राइमरी कंज्यूमर कौन कौन है, सेकेंडरी कौन कौन है, यहाँ पे टर्सरी कौन है, यहाँ पे बता दिया सब कुछ। रीज़न आपको समझ आ गया किस तरीके से एक फूड चेन बनता है। फूड चेन एक ऐसा चेन होता है जिसमें एनर्जी का लेन देन एक एक से दूसरे में होता जाता है और ये हमारा पूरा का पूरा work करता जाता है। इसी को हम प्राथमिक उत्पादक के रूप में घास और प्राथमिक उपभोक्ता के रूप में खरगोश और हिरन और उपभोक्ता के रूप में खच्चर, हिरन, तितली, ठीक है, और कीटमार और तृतीय उपभोक्ता के रूप में बाज और भेड़िया यहाँ पे अवेलेबल करवाए गए। जो भी है उपभोक्ता उनको बारे में यहाँ पे मैंने बता दी, ठीक है। देन आपका सेकंड पॉइंट आता है, सेकंड आया है कि पारितंत्रिक में जैविक और अजैविक घटक। जैविक मतलब जानते हो लिविंग थिंग, अजैविक मतलब जानते हो नॉन लिविंग थिंग। जिसमें जान है वो लिविंग, जिसमें जान नहीं वो अलिविंग, अलिविंग नहीं नॉन लिविंग थिंग होती है, जिसे हम अबायोटिक और बायोटिक कहते हैं। डन। तो प्रोड्यूसर में जो भी फूड है वो सारे के सारे लिविंग थिंग हो गए, और जो आपका जो आपका यहाँ पे लिविंग थिंग नहीं है, जैसे आपका क्या हो गया, एयर हो गया, सॉइल हो गया, लैंड हो गया, ये सारे के सारे क्या है, सारे क्या है क्या बायोटिक में आ जाते हैं, मतलब अबायोटिक के अंदर आ जाते हैं। बात खत्म, क्लियर। अब थर्ड पॉइंट क्या बोला था इसने कि फंक्शनल फूड चेन को पूरा क्रिएट करके बताओ कि फूड चेन क्या बनेगा। मैंने यहाँ पे देखो लाइन बना दी है फूड चेन के अंदर कि सबसे पहले यहाँ पे ग्रास आया, ग्रास के बाद यहाँ पे जो मूल डियर जो थे, मतलब हमारा जो खच्चर था और जो हमारा ये था हिरन, उन्होंने खाया। उसके बाद हमारा ये फिर आपका कोयोटो पे चला गया, और कोयोटो के बाद इसके बाद हमारा यहाँ से किस पे चला गया, कोयोटो के बाद यहाँ पे, और इसके बाद इसे बाज ने खा लिया। फिर ये ग्रास पे आया, ग्रास के बाद हिरन ने खाया। ये एक पूरा का पूरा सिस्टम बना दिया। हिरन के बाद आपका यहाँ पे पक्षी पे आया, फिर हमारा बटरफ्लाई को खा गया। ये पूरा का पूरा एक फूड चेन जो है, मैंने दो फूड चेन को क्रिएट किया हुआ है, दो फूड चेन। सबसे पहला यहाँ घास, डियर, डियर के बाद आपका कोयोटो, कोयोटो के बाद आपका यहाँ पे सिंपल सी बात आपका यहाँ पे क्या आ जाता है, आपका डायरेक्ट आपका हॉक पे चला जाता है, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा सिस्टम बन गया, और सिस्टम बनने के बाद ये आपने फूड चेन को क्रिएट कर लिया। फूड चेन आपके अकॉर्डिंग जो भी बेस्ट लगे ना वो बना सकते हो। मैंने यहाँ पे जो भी बनाया आप उसके अकॉर्डिंग आप डियर से बना लो, जरूरी नहीं है इससे बनाना, डियर से बना भी सकते हो, ठीक है। तो ये फूड चेन बना के मैंने यहाँ पे दिखा दिया, आप बना सकते हो जैसा भी आपको अच्छा लगे। इंपॉर्टेंस ऑफ Ecosystem, Ecosystem के इंपॉर्टेंस क्या है मुझे बता सकता है कोई? Ecosystem के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंस क्या है Ecosystem के लिए? Ecosystem है तभी एक जीव जंतु या एक इंसान अपने आप को मेंटेन करके रख पा रहा है। अदरवाइज Ecosystem ना हो ना तो हम एक इंसान दूसरे इंसान पे निर्भर है। अब सपोज मानो कि यहाँ पे घास था, घास के बाद डियर था, डियर के बाद आपका डियर के बाद यहाँ पे कोयोटो था। अगर घास डियर ही ख़त्म हो जाए तो घास कोयोटो तो डियर को खाता है ना। अब यहाँ पे क्या होगा, ये घास जो होगा वो अपने आप बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा, इसकी सिस्टम जो होगी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी, और इसकी वजह से Ecosystem क्या होगा, अनबैलेंस हो जाएगा, ये अपने आप खत्म हो जाएंगे और ये बढ़ जाएगा और ये तो है ही नहीं, तो Ecosystem अनबैलेंस और हमारा का पूरा सिस्टम का सिस्टम खराब हो जाएगा। तो इंपॉर्टेंस Ecosystem की है कि जो भी फिजिकल फैक्टर है उनको मेंटेन करके रखना चाहिए ताकि हमारा जो नेचर वो बैलेंस रहे और हमारा Ecosystem जो है वो भी बैलेंस रहना चाहिए, वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। और में भी एक क्वेश्चन दिया हुआ है, पिरामिड के टाइप का दिया हुआ है, ठीक है, और ये और में क्वेश्चन अच्छा सा क्वेश्चन है, देखो बड़ा मजा आएगा आपको इसको करने में, ठीक है, टेन परसेंट लो के अकॉर्डिंग है, ठीक है, तभी मैंने ये क्वेश्चन डाल दिया है। Consider the ecological pyramid to the answer the following, निम्नलिखित में दिए गए पारिस्थितिक पिरामिड पर विचार करना है। फर्स्ट दिया है energy at the producer level, जो प्रोड्यूस कर रहा है, कौन, जो फोटोसिंथेसिस करके अपना खाना बना रहा है, उसके पास एनर्जी कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट, अभी मैंने बताया था। That the photoplanktons is thousand K G joule दिया हुआ है, मतलब हज़ार किलो जूल एनर्जी है इसके पास, हंड्रेड परसेंट है ये इसका मतलब, ठीक है। Then calculate the energy reaching at the tertiary level, tertiary level मतलब सेकंड कंज्यूमर, टर्सरी लेवल मतलब second consumer, that is human to the heat lost, और जो हीट लॉस्ट होगा उसके अंदर, हीट का जो लॉस होगा वो हीट का लॉस भी आपको इसके अंदर बताना है। उत्पादक स्तर के पास ऊर्जा हज़ार जूल का है जो फोटोप्लांकटन पर है, ठीक है, प्लांकटन पे है। फिर तृतीयक स्तर तक पहुंचने वाली ऊर्जा को और खोई हुई उष्मा की गणना करनी। लाइक मानो कि आपके पास थाउजेंड जूल की किलो जूल की एनर्जी है, ये प्रोड्यूसर के पास है। अब आप प्राइमरी के पास जाए जाएंगे, मतलब वो सेकंड कंज्यूमर लेवल के पास आपको जाना है, मतलब सेकंड आप कंज्यूमर लेवल तक जाओगे तो उसमें टर्सरी तक पहुंच जाओगे। सिंपल सा पिरामिड के अंदर क्या होता है, सबसे पहला प्रोड्यूसर होता है, प्रोड्यूसर के बाद प्राइमरी होता है, प्राइमरी कंज्यूमर, फिर आता है सेकेंडरी कंज्यूमर, और यही आपका टर्सरी लेवल पे पहुंच गया, पहला दूसरा तीसरा, है ना। सपोज मैंने यहाँ पे मेरे पास हंड्रेड एनर्जी है, ठीक, अब इसका दस परसेंट जाना चाहिए, दस परसेंट मतलब नब्बे खत्म, ओनली दस ही आना चाहिए, तो इसके पास कितना जाएगा, दस जाएगा। और उसके बाद सेकंड वाले के पास अगर बात की जाए, दस के बाद सेकंड वाले के पास बात की जाए तो उसके पास कितना जाएगा, इसका एक जाएगा, कितना जाएगा, एक जूल जाएगा। तो टर्सरी के बाद बात हुई है यहाँ पे कि टर्सरी लेवल के पास आपको पहुँचाना है, तो टर्सरी लेवल के पास पहुँचाना है तो ये हुआ। अब सिंपल सी बात, आपके पास एनर्जी कितनी है, हज़ार जूल, दूसरे के पास जाओगे तो कितना होगा, सौ जूल, उसके बाद जाओगे तो कितना आएगा, दस किलो जूल। तो इसका मतलब आपको पता चल गया कि आपका जो टोटल एनर्जी आपको मिलने वाली है टर्सरी लेवल पे वो कितनी मिलने वाली है, दस जूल की एनर्जी। आई थिंक आपको मैथमेटिक्स का छोटा सा मैंने रूप आपको करके दिखाया है, समझ आ गया होगा। टेन परसेंट लो को फॉलो करवाना है और कर देना है।
अब करना है state which ecological pyramid will always up be right, मतलब बताइए कि कौन सा पारिस्थितिक पिरामिड हमेशा सीधा रहेगा, कौन सा जो एनर्जी को ट्रांसफ़र करेगा, एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को ट्रांसफ़र कर रहा है, वो हमेशा सीधा रहने वाला है, ठीक है। एनर्जी पिरामिड जो है, ऑलवेज पिरामिड जो है, energy flow होगा एक लेवल में जब हो रहे होंगे, सेम लेवल में हो रहे होंगे, तो वहाँ पे जो हीट ट्रांसफ़र होता है वो आपका सेम रहने वाला है। क्लियर। तो यहाँ पे हमारा ये पूरा एट्थ क्वेश्चन खत्म हो जाता है। देन आते हैं हम अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो हमारा क्या है, आइए देखते हैं। इसके बाद हमारे तीन क्वेश्चन बचे हुए हैं, तीनों क्वेश्चन को हम देखते हैं एक एक करके और समझते हैं क्या है। टेन मैथमेटिक्स आ गई है, वाह क्या बात है। देखो, what do you want understand by the structure and the function of ecosystem, मतलब आपको Ecosystem जो है पारिस्थितिकी तंत्र है उसका हमें संरचनात्मक और कार्यात्मक कार्यात्मक बताना है और एक्सप्लेन करना है विद सुटेबल एग्जाम्पल। पारिस्थितिकी तंत्र को संरचनात्मक और कार्य के आ, कार्य से आप क्या समझते हैं, उपयुक्त उदाहरण के साथ समझाना है। आइए सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन की बात करते हैं कि Ecosystem होता क्या है। Ecosystem का मतलब क्या होता है, एक जीव दूसरे जीव के साथ पर निर्भर होता है और अपने खाने पीने के लिए उससे बातचीत करता है या सभी चीज़ कामों के लिए उससे बातचीत करता है, उसी को हम Ecosystem कहते हैं। सिंपल सी लैंग्वेज में कही जाए तो ये पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है वो संरचनात्मक और क्रियात्मक रूप से एक दूसरे पर परस्पर वातावरण पर निर्भर होता है, ठीक है। अब पारिस्थितिकी तंत्र में 1935 में एक अंग्रेजी जो थे वनस्पति शास्त्री कह सकते हो या विद कह सकते हो, उन्होंने उनके द्वारा गढ़ा गया था और बताया गया था कि पारिस्थितिकी तंत्र होता क्या है, Ecosystem होता क्या है, सस्टेनेबल लाइफ क्या होती है, ये सभी चीज़ें बताई गई थी इसके अंदर, ठीक है। पारितंत्र के बारे में मैंने परिभाषा तो दे ही दिया है, दोबारा देने की ज़रूरत नहीं है, बता दिया गया है, वही चीज़ है यहाँ पे। अब Structure ऑफ Ecosystem की बात करें, Structure क्या है Ecosystem का, तो Ecosystem जो बनता है वो एक अबायोटिक और बायोटिक सिस्टमों से मिलकर बना हुआ होता है, जिसमें अबायोटिक में लिविंग थिंग और नॉन बायोटिक में लिविंग थिंग, अबायोटिक में आपके नॉन लिविंग थिंग जो होते हैं वो मिलते हैं। अब जैसे जैसे Ecosystem अनबैलेंस होता जाएगा, आपका क्लाइमेट कंडीशन जो होगी वो अपने आप से ख़राब होती जाएगी। पारितंत्र की संरचना को बनाए रखने के लिए, जलवायु की परिस्थिति को बनाए रखने के लिए हमें काम करना पड़ेगा। आइए कैसे, बायोलॉजिकल कंपोनेंट के बारे में हमने पहले एक्सप्लेन कर लिया है, तो इसको दोबारा एक्सप्लेन करने की हमें ज़रूरत भी नहीं पड़नी चाहिए। बायोलॉजिकल को, जैविक घटक को, वो घटक जो हमारे लिविंग थिंग होते हैं और इसके अंदर हमारा प्रोड्यूसर लेवल, कंज्यूमर और डिकम्पोजर आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने पिरामिड के थ्रू दिखा दिया कि ये पहला प्रोड्यूसर होता है, इसके बाद प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और यह बास जो आता है वो हमारा पूरा का पूरा ख़त्म में चला जाता है, ठीक।
ठीक है, अब क्या हुआ, प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं। ठीक है, प्रोडक्ट कौन होता है, जो फोटोसिंथेसिस करके, सिंपल सी लैंग्वेज में मैं जल्दी से समझा देता हूँ, जो क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है और फोटोसिंथेसिस करके अपने खाने को बना के और उसके बाद प्रोडक्टिविटी उत्पादक के रूप में हमें प्राप्त करता है, जो पूरा हंड्रेड परसेंट एनर्जी लेके हमारे पास आता है, जो प्लांट करते हैं ये। ठीक है, फर्स्ट प्रोडक्टिविटी हुई है। सेकंड की बात की जाए यहाँ पे कंज्यूमर लेवल, तो कंज्यूमर क्या करते हैं, कंज्यूमर का काम इतना सा होता है, जो काम, जो खाना हमने बना दिया, जो हमारा काम बन गया, सिंपल सी बात है, क्या होता है, गाड़ी बना दी जाती है किसी भी थ्रू, टाटा के थ्रू बना दी, महिंद्रा के थ्रू बना दी गई, लोग जाते हैं उस गाड़ी को खरीद लेते हैं, बनाने में प्रोड्यूसर ने किया काम, कंज्यूमर क्या करता है उसको जाके खरीद के लेके आ जाता है अपने अकॉर्डिंग। तो वैसे ही है कि फूड जो होती है प्रोड्यूसर से लेके एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन अपने अंदर कर लेते हैं। डिकम्पोजर क्या होते हैं, डिकम्पोजर का काम इतना सा होता है, जो डेड बॉडीज़ होती है वगैरह जो होते हैं उनको क्या किया जाता है, उसको डिकम्पोज करके उसमें से एनर्जी को कन्वर्ट कर लेते हैं, एनर्जी को क्या कर लेते हैं, फाइंड आउट कर लेते हैं। ठीक है, ये रहते हैं। तो प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय और तृतीय उपभोक्ता जो होते हैं ये सभी के सभी एनर्जी को खाते हैं और उसको खाने के बाद एनर्जी को ले लेते हैं। डिकम्पोजर के अंदर हो गया, ये आपके बायोलॉजिकल में आ गए। आप बायोटिक के अंदर कौन से आते हैं, जो नॉन लिविंग थिंग होते हैं। और नॉन लिविंग थिंग के एग्जाम्पल में आप एयर ले लो, लाइट ले लो, टेम्परेचर ले लो, ह्यूमिडिटी ले लो, कुछ भी उठा लो, ये सारे के सारे क्या होते हैं, आप बायोटिक के अंदर आते हैं। सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है, मिट्टी हो गया, कार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ, ये सारे के सारे क्या है आपके, यही चीज़ कहलाते हैं। फिर आता है फंक्शन ऑफ Ecosystem, मतलब पारितंत्र का कार्य क्या होता है। पारितंत्र का कार्य सिंपल सा ये होता है कि दो लोगों के बीच में कनेक्शन को बना के रखना और उनके बीचों में जो भी एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है उन एनर्जी को बनाए रखना, और ताकि पारितंत्र की वजह से वो एक दूसरे से ना हट सके और पारिस्थितिकी तंत्र को बना के रख पाए। एक फूड चेन को बना के रखना, कंपोनेंट को बना के रखना बायोटिक और बायोटिक के बीच में। पहला काम पृथ्वी को जीवन को चलाने का काम Ecosystem का ही होता है, अदरवाइज Ecosystem नहीं तो समझ लो पृथ्वी पे जीवन ही नहीं रहेगा। ठीक है, जैविक अजैविक की बात करें, भू रसायन चक्र की बात करें, जैसे बोलते हैं ना कि आपके खाने वो मिट्टी के अंदर उर्वरक की क्षमता कम हो गई है, मतलब फर्टिलाइजेशन सिस्टम कम हो गई है। कैसे? क्योंकि जो आपके बैक्टीरिया होते हैं ना वो एयर में प्रेजेंस, सपोज मानो जो यहाँ पे एयर है इसमें रखी हुई क्या होती है, इसमें रखा हुआ जो गैस है नाइट्रोजन मान लो, उस गैस को क्या करते हैं, तोड़ते हैं और मिट्टी में मिला देते हैं, और मिट्टी में मिलने के बाद वो जड़ जो होते हैं उसको क्या कर लेते हैं, जड़ जो उसके रूट्स जो होते हैं उसको एब्जॉर्ब करते हैं, और एब्जॉर्ब करने के बाद वो क्या करते हैं, उसका यूज़ अपने न्यूट्रिशन के रूप में करते हैं, मतलब अपने खाने के पकाने या उस चीज़ के रूप में करते हैं, फोटोसिंथेसिस के रूप में करते हैं। तो ये भी एक न्यूट्रिशन साइकिल होता है। कंक्लूजन की बात की जाए इन द लास्ट में कि पारिस्थितिक तंत्र जो है वो पर्यावरण का एक छोटा सा हिस्सा है जो हमारे जीवन को चलाने के लिए एक कार्यात्मक इकाई के रूप में माना जाता है।
ये आत्मनिर्भरता पारिस्थितिक तंत्र को अलग तरीके से परिभाषित भी कर सकते हैं, बट हमारा कार्यात्मक रूप में देखा जाए तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर ये नहीं, अगर कोई भी अनबैलेंस हो जाता है इसमें से चीज़, तो हमारा पूरा का पूरा सिस्टम जो होगा अर्थ लाइफ पे वो पूरा पूरा ख़त्म हो जाएगा। यहीं पे हमारा नाइन्थ क्वेश्चन जो होता है वो ख़त्म हो जाएगा। चलते हैं अब हम अपने टेंथ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारा यहाँ पे, वो क्या है हमारा, डिस्कस करना है case study conservation and conflict of the corporation. ठीक है, मतलब आपको प्राकृतिक संसाधन संरक्षण, अब प्रा, प्राकृतिक संसाधन, जल संसाधन हो गया है ना, भूमि संसाधन हो गया, ऊर्जा संसाधन, इनका संरक्षण क्यों करना चाहिए? इनका संरक्षण हमें करने के लिए, इनका संरक्षण इसीलिए करना चाहिए ताकि हमारा जो सिस्टम है वो ईजीली तरीके से बन सके और हमारे प्राकृतिक संसाधन जो है, लैंड रिसोर्स आ गया, वाटर रिसोर्स आ गया और एनर्जी रिसोर्सेज आ गए, वो सभी को हम बनाए रखें और हमारे लिए वो यूज़फुल रहे किसी भी काम को करने के लिए। सिंपल सी बात, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या होता है, अब अब हमने क्या किया, कोई माइनिंग प्रोसेस की। माइनिंग प्रोसेस का मतलब क्या हो गया, अगर हम खनन प्रोसेस करते हैं तो उसके अंदर भी क्या किया जाता है, वहाँ से एनर्जी को प्रोड्यूस करवाया जाता है, है ना, रिसोर्सेस, एनर्जी, लैंड। आप कोई भी माइनिंग प्रोसेस करते हैं ना तो उससे हमारा जो भूमि संसाधन है वो ख़राब होता जाता है। तो भूमि संसाधन को बनाए रखने के लिए भी हमें इन चीज़ों का यूज़ करना था। कॉन्फ्लिक्ट तो है यार, ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़्यादा हम प्राकृतिक संसाधन का यूज़ करेंगे, जितना से ज़्यादा हम मानवीय गतिविधियाँ करेंगे, उससे हमारा जल संसाधन, आप मानो ना कि आप जितना ज़्यादा खनन करते जा रहे हो, मतलब आप खनन की मतलब माइनिंग कर रहे हो, उसकी वजह से, माइनिंग की वजह से आपकी भूमि जो है वो ख़राब होती जा रही है। मतलब आपने भूमि ख़राब करके आपने जो लैंड रिसोर्सेज है, है ना, आपका जो एरिया है उसको आपने क्या कर दिया, भूमि संसाधन को ख़राब कर दिया। अब भूमि संसाधन के ख़राब होने की वजह से अब क्या होगा, उसकी वजह से मृदा का अपरदन होना स्टार्ट होगा। मतलब मृदा अपने जगह से दूसरी जगह जाएगी, उड़ के जाएगी, और उड़ने में क्या होगा, काम क्या काम करेगा, आपका एयर है, पानी है, ये सभी चीज़ें पानी जो मृदा है उसको अपरदन करने में, सॉइल इरोजन में काम करेगी। इसकी वजह से क्या होगा, आपका एयर, जल में, मतलब ऊर्जा के साथ साथ आपका जो एयर है उसमें पॉल्यूशन होगा। अब एयर पॉल्यूशन वाली चीज़ पानी में जाके मिल गई तो अब पानी भी ख़राब हो गया, उसकी वजह से वाटर में भी कमी आ गई, वाटर रिसोर्सेज में भी क्या हो गया, संसाधन खराब हो गया। और फिर एनर्जी रिसोर्सेज जो हो गया, एनर्जी रिसोर्सेज वो भी अपने आप ख़त्म होने लग जाएगी। तो ये तो कॉन्फ्लिक्ट चलेगा नहीं, इनके कॉन्फ्लिक्ट को तो चलाना पड़ेगा। ये थ्री टाइप्स के जो कॉन्फ्लिक्ट है, इनके लैंड रिसोर्सेज है, इनके बारे में बात करते हैं एक एक करके धीरे धीरे। अब देखो यहाँ पे मैंने जो बताया ना वही चीज़ है। अब लैंड रिसोर्सेज में क्या कॉन्फ्लिक्ट क्या चल रहा है, आप प्लांटेशन की बात, अब ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करोगे, डिफॉरेस्टेशन करोगे, तो इसकी वजह से एनर्जी जो होगी मेजर रूप में क्या होगी, कम होती बढ़ती जाएगी, है ना, मतलब जो पॉल्यूशन है वो बढ़ता जाएगा। तो आप लैंड को डिग्रेडेशन करने, सॉइल इरोजन, है ना, डिफॉरेस्टेशन की बात करी जाए या डी डेजर्टेशन की बात की जाए, डिफॉरेस्टेशन, माइनिंग हो गया, डैम कंस्ट्रक्शन हो गया, इन सब चीज़ों को रोको। यही तो आपका पूरा का पूरा वो कारण बनते हैं।
और कौन कारण बनता है? इनका कारण जो कारण जो बन रहे हैं वो ये कारण यही बन रहे हैं। अब क्या करते हैं हम, स्ट्रगल करते हैं, डील करते हैं, ट्री को प्लांट करो, फॉरेस्ट मैनेजमेंट करो, फार्मिंग करो और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को करो, जिसकी वजह से आप अपने आप को ईजी तरीके से काम कर सको। वृक्ष ज़्यादा से ज़्यादा रोपण करोगे तो इसकी वजह से, प्लांटेशन करोगे तो इसकी वजह से आपका पॉल्यूशन कम होगा और पॉल्यूशन कम होने की वजह से आपका सॉइल का इरोजन भी आपका कम होता जाएगा, जिसे हम क्या कहने लगे जाते हैं, मृदा अपरदन कम हो जाएगा। फॉरेस्ट मैनेजमेंट की बात की जाए तो पेड़ पौधे, अगर खेती जो है, खेती के तरीके में आप सुधार लाओगे फॉरेस्ट के अंदर, तो उससे क्या होगा आपका फॉरेस्ट इरोजन के अंदर, फॉरेस्ट मैनेजमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा आप पेड़ पौधे लगाओगे, कीटनाशक का यूज़ नहीं करोगे, वन प्रबंधन करोगे, पौधों का आप प्रबंधन पहले से करके चलोगे, तो इससे आपके खतरे जो होंगे वो बनते जाएंगे और सरकार के द्वारा जो भी लॉज चलाए जा रहे हैं और जो भी आपके नागरिकों के लिए संरक्षण किया जा रहा है, वो संरक्षण लॉज का आप इसमें यूज़ करोगे फॉरेस्ट मैनेजमेंट में। कल्टीवेशन मेथड की बात की जाए तो आपकी खेती के तरीके में हम कीटनाशक, उर्वरक इनका यूज़ करते हैं, अत्यधिक सिंचाई करते हैं, इन सभी चीज़ों का हम यूज़ करके भी हम खा पौधों को पकाते हैं। ठोस वेस्ट मैनेजमेंट की बात की जाए तो इसकी वजह से भी हमारा क्या होता है, ये हमारे कॉन्फ्लिक्ट का कारण बनता है, क्योंकि जो भी वेस्ट मटेरियल निकल रहा है उसके लिए हमें अवेयरनेस फैलाना चाहिए ताकि ये वेस्ट मटेरियल को डिकम्पोज कर दिया जाए। वाटर रिसोर्सेज की बात करते हैं। अब वाटर जानते हो कि वाटर सॉलिड में भी, लिक्विड में भी, वेपर में भी, तीनों फेज़ में पाया जाता है। एक ऐसा वाटर ही है जो तीनों फेज़ में आपको मिल पाता है, ठीक है। तो अब जो आपने आपने वाटर रिसोर्सेज की बात की, भूमि संसाधन की। अब यहाँ पे आपने भूमि संसाधन ले लिया, पॉल्यूशन का कारण क्या बनता है? अब भूमि आप ज़्यादा से ज़्यादा खनन करो, यहाँ पे सिंपल से मैं पॉइंट बता देता हूँ, आप एक्सप्लेन ईजिली तरीके से कर पाओगे। अब वाटर की क्वालिटी को बढ़ाने के लिए, वाटर की क्वालिटी अगर बढ़ानी है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, जो आपका जल संसाधन है उस जल में जो भी पॉल्यूशन या पॉल्यूटेंट मिल रहे हैं उन पॉल्यूटेंट को आपको रोकना पड़ेगा। वृक्षारोपण करके आप इन सब चीज़ों को कर सकते हो, ठीक है। वृक्षारोपण हो गया, या फिर आप कह सकते हो कि आप जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, है ना, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इसके थ्रू भी आप जल संसाधन को बचा सकते हो। तो जल संसाधन को बचाने का रीज़न ये बनता है, water prevention of water pollution, water hazard to management, rain water harvesting करके, डैम और वाटर कंजर्वेशन करके भी आप इन सभी चीज़ों को, ठीक है। हाँ, बीकॉम ऑनर्स के लिए भी है ये वीडियो। आप प्रिवेंशन ऑफ वाटर पॉल्यूशन कैसे कर सकते हो, आप यमुना, गोमती, ये सारे के सारे जो पॉइंट चलाए हैं, हार्वेस्टिंग करके, डैम वाटर कंजर्वेशन करके, प्रिवेंशन ऑफ वाटर पॉल्यूशन करके, ये सारे पॉइंटों को एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है मुझे, मैं ऊपर पहले से कर चुका हूँ, तो आपको इतने अच्छे तरीके से अब समझ आ गया होगा, है ना। आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे, ऊर्जा संसाधन। ये पॉइंट तो याद कर लो, अंदर की चीज़ें एक्ट के बारे में मैंने पहले भी बता दिया आपको, ठीक है। वाटर मैनेजमेंट कैसे कर सकते हो आप, रोकथाम कैसे कर सकते हो, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, वर्षा का जल का संग्रहण कैसे कर सकते हो, कैसे आप इकट्ठा कर सकते हो, कैसे बारिश के पानी को, डैम का जो कंजर्वेशन सिस्टम है उसको कैसे यूज़ कर सकते हो। ऊर्जा रिसोर्सेज की बात की जाए हमारे, तो हमारे ऊर्जा रिसोर्सेज में दो तरह के रिसोर्सेज आती है, एक होती है कन्वेंशनल, एक होता है नॉन कन्वेंशनल, पारंपरिक और एक गैर पारंपरिक। पारंपरिक मतलब जो घरों में यूज़ किया जाता है, बायोगैस हो गया आपका, ये सभी चीज़ें पारंपरिक आ गया। और एक होता है आपका नए गैर पारंपरिक की बात की जाए, ठीक है, गैर पारंपरिक के जो, जो आपके यूज़ होते हैं, जो जैसे गैर पारंपरिक के अंदर आपके नवीकरणीय ऊर्जा आता है, है ना, और वो नवीकरणीय ऊर्जा जैसे सौर ऊर्जा हो गया, ये सारी ऊर्जा जो होते हैं वो नवीकरणीय में आ जाता है। अब हमने क्या किया, रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो कभी ख़त्म ही नहीं होने वाले हैं, जो पॉल्यूशन को नहीं करते, उसे रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहते हैं, नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। और जो ख़त्म हो जाए वो उसे अनवीकरणीय संसाधन कहते हैं। गैर नवीकरणीय लिखा है, अनवीकरणीय बोलते हैं इसे, ठीक है। इसको आप ये वो कर लेना, करेक्शन कर ले, अनवीकरणीय होगा। तो इससे आपके पॉल्यूशन भी कम होता है और पॉल्यूशन के साथ साथ आपका जो सिस्टम है वो आपका पॉल्यूशन भी कम होता है, इफेक्टिव भी होता है, हर चीज़ आपको इसमें प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है, सूर्य के प्रकाश के थ्रू। कंक्लूजन लास्ट में कह सकते हो कि प्राकृतिक संसाधन जो है उसका हमें संरक्षण करके चलना चाहिए, जो हमारे लिए प्रबंधन का काम करता है, और संसार में जो हमारी वातावरण के अंदर जो हमारा जीवन है उसको यापन के लिए हमें हर चीज़ के लिए अपना पारंपरिक रूप से work करते रहना चाहिए, जो हमारे हेल्थ के लिए हेल्पफुल है। देन इसी के साथ हमारा जो लास्ट क्वेश्चन आ जाता है इस पूरी वीडियो का, हमने इलेवेंथ क्वेश्चन पे पहुंच चुके हैं, यहाँ हमारा पूरा क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं सारे के सारे। अब इलेवेंथ क्वेश्चन पे हम पहुंचे, देखते हैं हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है, देन हम इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। पूरी की पूरी डिस्कशन हम कर चुके हैं। आइए डिस्कस ही है, discuss the linkage between the ecosystem and socio culture diversity in any area of your choice from India. Bharat से अपनी पसंद के किसी भी क्षेत्र की पारिस्थितिकी तंत्र और सामाजिक सांस्कृतिक विविधता के बीच में संबंध पर चर्चा करना। कोई भी जगह को उठा लो, उसके Ecosystem के बारे में बताओ, आप तो उठाओगे ठंडे इलाके को, मैं जानता हूँ, और वहाँ के सोशियो कल्चर मतलब सामाजिक सांस्कृतिक विविधता जो है उसके बारे में आपको बताना है। परिचय की बात की जाए आपकी, सबसे पहले यहाँ पे इंट्रोडक्शन की बात, तो हम जानते हैं कि हमारा भारत है या कोई भी एरिया जो है वहाँ पे अद्भुत पारिस्थितिकी तंत्र मिलते हैं आपको, फैसिनेटेड जो है वंडरफुल Ecosystem आपको प्रोवाइड किए जाते हैं तंत्र पर, जो कि अलग अलग रूप में बांटी गई है, और आपके लिए वो रोमांचक भी होती है। वो आपके लिए बहुत ज़्यादा Ecosystem जो होता है वो आपकी पारिस्थितिक तंत्र, वो अलग अलग पारिस्थितिक तंत्र में रहना आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और बहुत ही मस्त अच्छा लगता है। और माउंटेन वाले एरिया में अगर चले जाओ तो वो तो आपके लिए ब्यूटी का रीज़न ही बन जाता है, क्लाइमेट का रीज़न बन जाता है, क्योंकि हमने जो यहाँ पे एक्सप्लेन किया वो पर्वतीय क्षेत्र को ही किया है। तो आप यहाँ पर्वतीय क्षेत्र की एक्सप्लेनेशन अपने अकॉर्डिंग कोई भी एक्सप्लेनेशन दे सकते हो, मैंने यहाँ पे पर्वतीय क्षेत्र का दिया है। अब रिलेशन बताना है आपको क्या कि भारत के पर्वतीय क्षेत्र की पारिस्थितिकी तंत्र और सामाजिक सांस्कृतिक विविधता के बीच में संबंध क्या है, क्या संबंध क्या है। सबसे पहले माउंटेन Ecosystem की बात की जाए तो माउंटेन की Ecosystem क्या होती है, वहाँ की प्रणाली पहाड़ों में जो होती है वो पृथ्वी के साथ जुड़ी हुई होती है, सबसे ऊंचा होता है। ऊंचाई पे आप जानते हो कि अगर आप ऊंचाई पे जा रहे हो ना तो वहाँ एनोक्सिया की कंडीशन बन जाती है।
एनोक्सिया मतलब आपको सोचने समझने की क्षमता जो होती है ना वो थोड़ी कम हो जाती है कि high at a high altitude पे जो होती है ना वो ऑक्सीजन कम हो जाता है, तो इसकी वजह से। लेकिन वहाँ के जो लोग रह रहे होते हैं वो उसके अकॉर्डिंग ही अपने आप को ढाल लेते हैं। तो वहाँ पे एल्टीट्यूड पे जो अर्थ हो कैसा भी हो, माउंटेन इकोलॉजिकल बन रहा है, इको वहाँ इकोसिस्टम अलग होता है। सेकंड बात की जाए है ना हाई एल्टीट्यूड पे, क्षेत्र के अंतर्गत पर्वत पर्वत प्रदेश वाले जो क्षेत्र होते हैं, पेड़ पौधों को लेकर जीव जंतु तथा आसपास के वातावरण के जलवायु के बीच आपसी में क्रिया दर्शाते हैं। मतलब लोग एक साथ अपने अकॉर्डिंग बने हुए रहते हैं, ऐसा नहीं है कि लोग वहाँ के पारिस्थितिक तंत्र से बने हुए नहीं रहते। सोशियो कल्चर डाइवर्सिटी की बात की जाए, मतलब सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से, तो आप जानते हैं कि वहाँ की जो सांस्कृतिक रूप से बात की जाए तो लोग के वहाँ के कल्चर आप जानते हो ना कि वहाँ के कपड़े पहनावे भी अलग होते हैं, खान पान भी अलग होता है, वहाँ की संस्कृति रहन सहन भी हर चीज़ आपकी वहाँ पे अलग रहती है माउंटेन सिस्टम पे, है ना। खान पीन अगर आप कभी माउंटेन वाले जगह पे गए हो तो वहाँ का खाना एक बार देख के देखना, वहाँ की संस्कृति देखना, बड़ी प्यारी लगेगी आपको, लगेगा कि हाँ मैं कुछ ही जगह पे आया हूँ, ऐसी जगह पे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी जगह लग रही है ना। एक एक इंसानियत वाला जो जगह होता है ना वो वहाँ आपको दिखेगा। तो सामाजिक आर्थिक जो जगह है वो आप रिलेशनशिप लिख सकते हो, मैंने यहाँ पे वही एक्सप्लेन किया है। Then for the common needs, क्या क्या कॉमन नीड्स रहती है वहाँ की पर्वतीय क्षेत्र की कठिनाइयों में, उन चीज़ों की बात करते हैं। तो भौतिक स्थितियों में हम क्या कहते हैं कि आसपास के जो पर्यावरण के साथ सामंजस्य बना के रखते हैं, जो आदृतीय रूप से आवश्यकता होती है। अगर नहीं बना के रखेंगे तो उनके लिए क्या रहेगा, सपोज मानो कि आ, कोई सामान्य कॉमन ज़रूरतों की बात की गई, जैसे पानी का हो गया, कोई खाने के लिए फल हो गए, फ्रूट्स हो गए, उन सभी चीज़ों का उनको ज़रूरतें पड़े तो क्या करेंगे वो, तो वो अपने आसपास के एनवायरनमेंट के साथ ऐसा सामंजस्य बना लेते, कोऑर्डिनेशन बना लेते ताकि पर्वत से उन्हें नीचे ना आना पड़े, मतलब ऊपर से ही वो वहीं पे जाके अपना खाना जो है वो पानी है सब चीज़ वो अपने अकॉर्डिंग ले पाए। ऐसा नहीं कि पा, पानी की ज़रूरत पड़ी तो भैया ऊपर से दस किलोमीटर नीचे उतर के आएंगे पानी पीने के लिए, तब तो भैया ये वही बात हो गई कि जब प्यास लगा तो चले कुआं खोदने, है ना। अब local prospective and life style की बात करें जाए, prosperity and life style, sorry local prosperity and life style, स्थानीय समृद्धि और जीवन शैली की बात की जाए तो ये हमारे क्या होता है, जो वहाँ के जीवन शैली होती है वो अपने अकॉर्डिंग होती है और अपने अकॉर्डिंग वो बना के रखते हैं। वहाँ के आप घर भी देखोगे ना तो घर भी इतने ज़्यादा बिल्डिंग्स जैसी नहीं बनी हुई होती है, झोपड़ी जैसी होती है, लेकिन वहाँ के जो लोग रहते हैं वो उनके अंदर एक इंसानियत नाम की चीज़ होती है, वो परंपरागत रूप से वर्क कर पाते हैं। वहाँ की लैंग्वेज और कल्चर की भाषा और संस्कृति की बात की जाए तो वो भी अलग होती है, पहाड़ी लैंग्वेज में बोलते हैं, संस्कृति बहुत प्यारी होती है, है ना। वहाँ के डांस हो गई, वहाँ की बोलचाल हो गई, ये सारे के सारी चीज़ें आप वहाँ पे देख पाते हो।
ठीक है। फिर आप धार्मिकता की बात करते हो, वहाँ की धार्मिकता और खाने की बात करो, ठीक है, पर्वतीय खाद्य श्रृंखला की बात करो तो वहाँ पे धार्मिकता भी देखी जाए तो पर्वतीय क्षेत्र में धार्मिकता समुदाय उनके जीवन धार्मिक संस्कृति परंपराओं के प्रभावित होती है, ठीक है। धार्मिक तिलक, मेला, पूजा, आराधना, ये सभी चीज़ें की जाती है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे अलग होता है, सब कुछ वर्कशिप वगैरह सब कुछ चलता है, ठीक है। माउंटेन फूड्स की बात की जाए तो वहाँ का खाना जो होता है वो बहुत ज़्यादा ही रिलीजियस होता है और वहाँ का खाना अपने अकॉर्डिंग, ठंड के अकॉर्डिंग होता है, है ना। जैसे पर्वतीय क्षेत्रों में खाते मैगी ज़्यादातर केस में आपको मिलेगा खाने के लिए, या छोले भटूरे, वहाँ पे स्वाद उस रूप में नहीं मिल पाता जिस रूप में, क्योंकि वहाँ पे मसाले उतने ज़्यादा नहीं होते ना, नहीं मिलेंगे तो क्या होगा, तो वहाँ पे आपको स्वाद उस रूप में ट्रेडिशन जो होगा वहाँ का खाना एक बार खा के देखना, आपको लगेगा हाँ। और फिर टूरिज़्म की बात आ जाती है तो जहाँ पे टूरिज़्म प्लेस होता है वहाँ पर्यटक जो पहुँचेंगे वो पर्यटक अपने अकॉर्डिंग पहुँचते हैं और अपने अकॉर्डिंग वो वहाँ की फील्ड में क्या होता है, Ecosystem के अकॉर्डिंग पॉपुलर जगह पे जाते हो आप, मनाली हो गया, केदारनाथ हो गया, कहाँ जाओगे, वहाँ सभी जगह जाते हो तो क्या देखते हो, वहाँ के लोग जो होते हैं वो आपसे फैमिलियर हो जाते हैं और फैमिलियर होकर अपने अकॉर्डिंग अपना work करवाना स्टार्ट कर देते हैं, है ना। इन द लास्ट में सबसे लास्ट हम कंक्लूजन कह सकते हैं इस प्रकार कि हमें जो है पारिस्थितिक तंत्र, पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र से आसपास संबंध या संसाधनों पर निर्भर रहना चाहिए, जहां लोग अपने जीवन यापन के लिए पारंपरिक या पारस्परिक संबंधों संबंधों के निर्माण को बनाए रखने के लिए प्रकृति पर निर्भर बनी रहती है। जो निर्भरता बनी रहेगी तो आप अच्छे तरीके से काम कर पाओगे। तो इस तरीके से कंक्लूजन कह सकते हो। और कंक्लूजन के साथ आपका ये जो पूरी वीडियो है, यहीं पे हमने सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है, सारे क्वेश्चंस हमने पढ़ लिए, हर तरीके की एक्सप्लेनेशन मैंने आपको इस पूरे वीडियो के अंदर दे दी है। आपको कोई भी डाउट हो ना तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना आपको वीडियो कैसी लगी। आप सभी अंत तक बने रहे हो तो दिल से मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद कहता हूँ, जो जो अभी अंत तक बना रहा है आप सभी का। I hope आपको ये पूरी वीडियो अच्छे तरीके से समझ आई होगी। नहीं आई तो एक बार या कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट टॉपिक के साथ जल्द ही मिलेंगे। ये नोट्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है बच्चा पार्टी, अभी जाओ जल्दी से ले लो, क्योंकि ये नोट्स आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। एग्जाम में फोड़ दोगे अगर इस नोट्स को ले लोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे धमाकेदार और मजेदार टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बने रहे विक्की वर्मा के साथ। जय हिंद, जय Bharat. Thank you so much आप सभी प्यारे बच्चों का। अपने प्यारे प्यारे रिव्यूज़ देना मत भूलना, ज़रूर अपने रिव्यू देना कमेंट बॉक्स के अंदर कि वीडियो कैसी लगी। Thank you so much.